तो पिछले एपिसोड में हमने देखा कि फेंगयुआन उस प्रोजेक्शन गू को यूज करने के बारे में सोचता है। इस एपिसोड की स्टार्टिंग में दिखाया जाता है कि फेंगयुआन उसी इंटीमेट ग्रास को वापस से खरीदने के लिए जाता है, जिस पर वो आदमी बताता है कि उसकी इंटीमेट ग्रास पहले ही बिक चुकी है, जिसे सुनकर फेंगयुआन कुछ भी नहीं बोलता है। वहीं पर एक वाइन शॉप होती है जिसका ओनर चिल्ला चिल्ला कर कह रहा होता है, आओ आओ हमारे शॉप पर हर तरह की वाइन मिलेगी, यहाँ पे आके फेमस वाइन का स्वाद चख लो, हमारे पास सौ से भी ज्यादा तरीके की वाइन है, साथ ही हमारे पास मशरूम सीड भी है। जिसे सुनकर फेंगयुआन उसकी शॉप पर जाता है। शॉप ओनर फेंगयुआन को मेन्यू कार्ड पकड़ाता है और फेंगयुआन उन मशरूम सीड को देखता है जो कि एक तरीके का गू होता है। शॉप ओनर कहता है, क्या आप हमारे स्टोर की रोस्टेड मंकी वाइन को आजमाना चाहते हैं या फिर आप हमारे शॉप की सबसे ज्यादा बिकने वाली वाइन को पीना चाहते हैं? जिस पर फेंगयुआन कहता है, ठीक है यही वाइन लेकर आओ। फिर शॉप ओनर एक बी के पास जाता है और उसे दबाकर उसके मुंह से वाइन निकालता है जो एक तरीके की मशीन की तरह होता है। फिर वो शॉप ओनर उस वाइन को फेंगयुआन को देता है। फेंगयुआन अपने उसी लिकर वॉर्म को बाहर निकालता है, जिसे देखकर वो शॉप ओनर हैरान हो जाता है और कहता है, ये तो एक लिकर वॉर्म है सर, क्या आप इस लिकर वॉर्म को मुझे बेचना चाहेंगे? मैं बहुत लंबे समय से इसी तरीके के मौके की तलाश में था। मैं एक रैंक वन का गू मास्टर हूँ। ये लिकर वॉर्म मेरी कल्टीवेशन को बढ़ाने में मेरी मदद करेगा। ये सुनकर फेंगयुआन उसको वाइन के पैसे देकर वहाँ से जाने लगता है। शॉप ओनर कहता है, सर प्लीज मैं इसके बारे में सीरियस हूँ, आप रुक जाइए, क्या हम इसके बारे में थोड़ी सी और बात कर सकते हैं? लेकिन फेंगयुआन उसके बिना सुने वहाँ से निकल आता है। बाहर तभी लोग आपस में बात कर रहे होते हैं कि सारे शॉप तीन दिन और तीन रातों के लिए खुले रहेंगे और आज ये दूसरी रात है। मर्चेंट कारवां अगली सुबह यहाँ से निकल जाएगा, उससे पहले मुझे सारी चीजें खरीद लेनी चाहिए। और साथ ही वो सभी फेंगयुआन के बारे में भी बात कर रहे होते हैं कि एक लड़का जिसने गू को ढूंढा और उसको उसके बदले में 500 स्पिरिचुअल स्टोन मिले। फेंगयुआन कहता है, मेरे लिकर वॉर्म के बारे में कोई अफवाहें नहीं उड़ रही हैं। खैर ये तो मामूली बात है क्योंकि मैं रैंक वन का गू मास्टर हूँ, नॉर्मल लोग इसकी इंपॉर्टेंस को नहीं समझेंगे। मैं अपने लिकर वॉर्म को हमेशा के लिए छुपा नहीं पाऊंगा, लेकिन अगर मैं इसे सीक्रेट रखना चाहता हूँ तो मुझे कुछ करना चाहिए। लेकिन मैं इसके बारे में कुछ ज्यादा ही सोच रहा हूँ, कहीं इसका रिजल्ट ही रिवर्स ना आ जाए। तभी वहाँ पर एक बंदा चिल्ला चिल्ला कर सबको बुलाने लगता है और कहता है, सभी लोग इसे देखो, इस मर्चेंट ने मेरे क्लैन में ही मुझे फेक गू सेल कर दिया। ये सुनकर वहाँ खड़े सभी लोग कहते हैं, क्या सच में ऐसा कुछ हुआ है? चलो देखते हैं कि किस फैमिली मर्चेंट ने हमारे क्लैन के लोगों को धोखा देने की कोशिश की है। और जब वो वहाँ पर जाते हैं तो वहाँ पर जिनसन होता है। वो आदमी चिल्ला चिल्ला कर कहता है, मेरे क्लैन के लोगों, इस आदमी को देखो, इस आदमी ने कल मुझे ब्लैक बोअर गू बेचा, उसने मुझे 250 स्पिरिचुअल स्टोन का धोखा दिया है। जब मैं कल्टीवेशन करने के लिए घर गया तो मुझे पता चला कि वो एक बदबूदार कीड़ा है। जिनसन कहता है, मुझ पर झूठे इल्जाम लगाना बंद करो, मैंने कब कहा कि वो ब्लैक बोअर गू था? क्या तुम्हारे पास कोई सबूत है? वो आदमी जिनसन का हाथ पकड़ लेता है और उससे कहता है, मर्चेंट तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम इसे न मानने की कोशिश कर रहे हो, तुम मेरे किंगमाओ माउंटेन पर मुझे धोखा दे रहे हो, तुम्हारी ये हिम्मत, क्या तुम मरना चाहते हो? जिनसन कहता है, मुझे जाने दो, अगर तुम पैसे पाना चाहते हो तो अच्छी तरीके से कमाओ। मेरा भाई जियाफू रैंक फोर का गू मास्टर है, तुम मेरे साथ क्या कर सकते हो? ये सुनकर वो आदमी उसके हाथ को छोड़ देता है। जिनसन कहता है, केवल तुमने सोचा था कि ये एक चोरी थी, मेरा मतलब अपने दिमाग को इस्तेमाल करो और इसके बारे में सोचो।
कि एक ब्लैक बुअर गु गु मास्टर की स्ट्रेंथ को बढ़ाता है और उसकी लिमिट को तोड़ता है। ये एक लिकर वॉर्म से भी ज्यादा कीमती होता है, जिसकी मार्केट में कीमत 600 स्पिरिचुअल स्टोन है। क्या तुम्हें लगता है कि तुम अपने पैसों से इसे अफोर्ड भी कर सकते हो? बस अपने सपने में। वहाँ खड़े लोग कहते हैं, ये कमीना एक बेईमान मर्चेंट है, वो सिर्फ रैंक वन का है, लेकिन उसके भाई को कोई नाराज नहीं कर सकता। लेकिन वो सिर्फ सौतेला भाई है, लेकिन फिर भी वो अपने रिलेशनशिप का एरोगेंसी से यूज करे जा रहा है। फिर उस कारवां का लीडर जियाफू आ जाता है, जिसे देखकर सभी रास्ता देने लगते हैं। फिर लीडर जियाफू उसके पास जाते हैं और उससे मामले के बारे में पूछते हैं। फिर जियाफू इसके बारे में जिनसन से पूछते हैं, क्या जो भी इसने कहा वो सब सच है? ये सुनकर जिनसन गुस्सा हो जाता है और वहाँ से जाने लगता है, जिससे जियाफू समझ जाते हैं कि ये सारी गलती उसी की है और वो उस आदमी से माफी मांगने लगते हैं और उससे कहते हैं, मैं इस सिचुएशन को समझता हूँ और मैं ये भी जानता हूँ कि ये सारी गलती मेरे भाई की होगी। मैं अपने भाई की तरफ से आपसे माफी मांगता हूँ कि आपको नुकसान उठाना पड़ा और इसका कल्टीवेशन से कोई लेना देना नहीं है। मैं हमेशा बिजनेस को बिजनेस के तरीके से सेटल करता हूँ, अगर वो गलत है तो गलत है। मैं अपने कारवां की तरफ से आपसे माफी मांग रहा हूँ। हम आपके सभी नुकसानों की भरपाई उसका दो गुना देके करेंगे। लेकिन यंग ब्रदर, मैं तुम्हें एक सलाह देना चाहता हूँ कि इस तरीके की सस्ती नौटंकी के पीछे मत पड़ना। भले ही वो एक रैंक वन का गु है, लेकिन फिर भी उसे ढूंढना बहुत मुश्किल है। लेकिन अगर तुम उसे 200 स्पिरिचुअल स्टोन में खरीदना चाहते हो तो भी ये अनरियलिस्टिक लगता है। जिस पर वो आदमी कहता है, इस जूनियर ने अपना लेसन सीख लिया है। और ये देखकर वहाँ खड़े सभी लोग जियाफू की तारीफ करने लगते हैं। जिस पर जियाफू कहते हैं, हमारी फैमिली हमेशा सिद्धांतों और ईमानदारी पर भरोसा करती है। मेरा छोटा भाई अभी जवान है और दूसरों के साथ मजाक करना पसंद करता है, लेकिन उसके मन में कोई भी बुरा विचार नहीं है। मुझे यकीन है कि आप सभी उसे माफ कर देंगे। वो सभी लोग कहते हैं, लॉर्ड जियाफू, हम इस बात को समझते हैं। लेकिन जिनसन इन सभी चीजों से गुस्सा हो रहा होता है और वहाँ से गुस्से में चला जाता है। उसे जाते देखकर फेंग युआन कहता है, ऐसा लगता है कि मेरे शतरंज का प्यादा मिल चुका है और अब मैं उस फ्लावर वाइन मॉन्क के प्रोजेक्शन को यूज कर सकता हूँ। फिर सीन चेंज होता है और वाइन शॉप का दिखाया जाता है, जहाँ पर जिनसन वाइन पी रहा होता है और चिल्लाते हुए वेटर से कहता है, वाइन लाना क्यों बंद कर दिया? क्या तुम्हें लगता है कि मैं इसके पैसे नहीं दे पाऊंगा? जिस पर वेटर कहता है, नहीं सर, हम ऐसा कैसे कर सकते हैं। और जिनसन इसी तरीके से वाइन पिए जा रहा होता है। साथ ही वो अपने मन में कहता है, उस कमीने जियाफू ने मुझे एक पर्पस की तरह दिखा दिया। उसने हमारे खिलाफ साजिश की ताकि उसे फादर की वेल्थ में से सबसे ज्यादा हिस्सा मिले। मैं अपनी फैमिली में सबसे छोटा हूँ और मेरा टैलेंट सबसे खराब है, यानी थर्ड क्लास टैलेंट। और मेरे फादर मुझसे बहुत ज्यादा प्यार करते थे क्योंकि मैं उनसे मिलता जुलता था और इसी वजह से मेरा ओल्डर ब्रदर मुझे बाहर कर देता था। मेरे फादर मौत के करीब आ गए और उन्होंने ईमानदारी से इनहेरिटेंस को अलग अलग करने के लिए उनके दोनों भाइयों ने मिलकर एक कारवां ग्रुप बनाया, जिससे उनके इनहेरिटेंस रिजल्ट के आधार पर सबको बराबर बांटी जाएगी। मेरा भी एक अच्छा प्लान था, मैं फैमिली इनहेरिटेंस को पाना चाहता था और फैमिली की सक्सेस को पाना चाहता था, लेकिन वो कमीना जियाफू बस मुझे दबाता रहा। एक रैंक वन एक रैंक फोर गुमास्टर के बीच बहुत बड़ा डिफरेंस है, मैं उसके खिलाफ बिल्कुल भी नहीं जा सकता। तभी पीछे से आवाज आती है, क्या तुम अपने भाई से डील करना चाहते हो? इसमें मुझे तुम्हारी मदद करने दो। जब जिनसन पीछे मुड़कर देखता है तो वहाँ पर फेंगयुआन होता है। जिनसन कहता है, तो ये तुम हो, मैं अभी भी तुम्हें भूला नहीं हूँ। तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? क्या तुम यहाँ पर मेरा मजाक उड़ाने आए हो? फेंगयुआन उसी की साइड में आके बैठ जाता है और उससे कहता है, मेरे पास तुम्हारे लिए एक बहुत बड़ा बिजनेस है। अगर तुम अच्छा रिजल्ट चाहते हो और ज्यादा से ज्यादा इनहेरिटेंस को पाना चाहते हो तो तुम्हें मेरा प्रपोजल सुनना चाहिए। ये सुनकर जिनसन हैरान हो जाता है और फेंगयुआन से कहता है, तुम्हें हमारी फैमिली इनहेरिटेंस यानी विरासत के बारे में कैसे पता है? फेंगयुआन कहता है, जिया फैमिली का बिजनेस इतना भी टॉप सीक्रेट नहीं है, तुम अपने सीक्रेट उनसे नहीं छुपा सकते जो उन्हें जानना चाहते हैं। ये सुनकर जिनसन अपने मन में कहता है, ये तो सही बात है, इस दुनिया में कोई भी सीक्रेट नहीं बचा है, लेकिन कहीं इसे जियाफू ने तो नहीं भेजा है ताकि वो एक ट्रैप सेट कर सके। फिर वो फेंगयुआन से कहता है, तो क्या हमें इसके बारे में कहीं और बात करनी चाहिए? फेंगयुआन कहता है, नहीं, कोई भी जरूरत नहीं है, यहाँ पर कुछ ज्यादा ही आवाज है जो हमें प्राइवेटली बात करने में मदद करेगी और कोई गु मास्टर भी इसे सुन नहीं सकता, बस तुम अपना कान मेरी तरफ करो। फिर फेंगयुआन उसके कान में कुछ कहता है जो हमें नहीं बताया जाता। फिर जिनसन कहता है, इस बिजनेस में किंगमाओ माउंटेन की तीन बड़ी फैमिली शामिल है और हमारे कारवां के लोग दूसरी की चीजों में टांग अड़ाने से बहुत नफरत करते हैं। तुम सही बताना, मेरे बड़े भाई ने यहाँ पर तुम्हें भेजा है, है ना? यह सुनकर फेंगयुआन उठ खड़ा होता है और हंसते हुए वहाँ से जाने लगता है। साथ ही उससे कहता है, अगर तुम ऐसा सोचते हो तो मैं तुम्हारे भाई के पास जाऊंगा और उससे इसके बारे में बात करूंगा। जिसे देखकर जिनसन उसके पीछे भागने लगता है और उससे कहता है, रुको, हम इसके बारे में थोड़ी और बात कर सकते हैं। साथ ही वो दोनों चलते हुए टेंट के बाहर आ जाते हैं। फेंगयुआन कहता है, मैं जानता हूँ तुम मुझ पर शक कर रहे हो, लेकिन तुम्हें अभी जियाफू दबा रहा है। अब जहाँ तक तुम आ चुके हो वहाँ से वापस लौटने के लिए तुम्हारे पास कोई मौका नहीं है। अगर तुम मुझ पर विश्वास करना चुनते हो तो तुम्हारे पास थोड़ी सी उम्मीद बच सकती है, लेकिन ये इस बात पर डिपेंड करता है कि तुम इस गैम्बलिंग को खेलने के लिए तैयार हो या नहीं। जिनसन कहता है, जियाफू बस मुझसे उम्र में थोड़ा सा ही बड़ा है, लेकिन मैं कभी भी उसे अपना भाई नहीं मानूंगा। लेकिन अगर तुम सही हो तो मुझे उस गैम्बलिंग के लिए लेके चलो। जिस पर फेंगयुआन उससे कहता है, दो हजार स्पिरिचुअल स्टोन बिना किसी हेजिटेट के। जिनसन कहता है, लेकिन ये कुछ ज्यादा ही महंगा नहीं है, इसमें बहुत रिस्क भी है। फेंगयुआन कहता है, हाई रिस्क हाई रिवॉर्ड, अगर तुमने इसे उन दो फैमिली को बेच दिया तो तुम इससे भी ज्यादा कमाओगे। जिनसन उससे कहता है, हाँ सही कहा, पिछले कुछ सालों में बाई फैमिली कुछ ज्यादा ही राइज कर रही है और उन्हें first class talent by Niming भी मिली है। अभी उनके पास बहुत पैसा होगा और इस बीच गुओ क्लैन का दबदबा थोड़ा सा डगमगा रहा है। अगर मैं इसे बाई फैमिली को बेच सकता हूँ तो मैं अपने प्रॉफिट को दो गुना कर लूंगा। फेंगयुआन कहता है, मैंने गलत नहीं सोचा था, ये जिया जेंसन किसी काम का नहीं है और आखिरकार उसके पास एक अच्छी फैमिली बैकग्राउंड है और मैं आगे जाके इसका और एडवांटेज उठा सकता हूँ। जिनसन कहता है, भले ही ये एक ट्रैप हो लेकिन फिर भी मैं नाव पर बैठूंगा, लेकिन ये दो हजार स्पिरिचुअल स्टोन की बात है, पहले मैं उसे देखूंगा। ये सुनकर फेंगयुआन उसे फॉलो करने के लिए कहता है और उसे उसी जगह पर लाता है जहाँ पर फ्लावर वाइन मॉन्क का प्रोजेक्शन गु है और वो दोनों उसी केव में आ जाते हैं। जिनसन फेंगयुआन से कहता है, मेरा एक सवाल है, जियाफू हमेशा लोगों से अच्छे से पेश आता था और उसने लोगों के बीच अपनी अच्छी रिस्पेक्ट बना रखी है। मैंने लोगों को धोखा दिया और उन्हें लेन देन करने पर मजबूर किया, लेकिन फिर भी तुमने मुझे क्यों पिक किया? लेकिन इसके बजाय इसे तुम मेरे भाई को क्यों नहीं बेचते? फेंगयुआन कहता है, मैं उसे कंट्रोल नहीं कर सकता क्योंकि उसकी कल्टीवेशन बहुत ज्यादा है और मुझे ये बिल्कुल पसंद नहीं है कि कोई दूसरा डिसीजन ले। इसके अलावा मैं कभी भी इतनी अच्छी चीजों पर भरोसा नहीं करता। ईमानदारी और भरोसे की बातें सब बकवास हैं, वो सिर्फ इसका यूज लोगों को यूज करने में करते हैं। ये सुनकर जिनसन हंसने लगता है और उससे कहता है, आखिरकार मेरे और तुम्हारे विचार मिल ही गए। फेंगयुआन उसी बात को जारी रखता है और अपने मन में कहता है, इसके अलावा तुम्हारी कल्टीवेशन बहुत कम है, जिससे मैं आसानी से तुम्हें मैनिपुलेट कर सकता हूँ। फिर वो दोनों उसी प्रोजेक्शन गु के पास आ जाते हैं, जिसे देखकर जिनसन जोर जोर से हंसने लगता है और चिल्लाते हुए कहता है, तुम सही थे, ये एक गैम्बलिंग है। ऐसा लगता है कि मुझे मेरी स्टेटस को चेंज करने का मेरे पास मौका आ चुका है और अपने फोर्थ जनरेशन के एंसेस्टर को देखो, ये तो बहुत बढ़िया है। फेंग युआन कहता है, हमारी गो क्लैन को एक हीरो की जरूरत थी, इसलिए फोर्थ जनरेशन के एल्डर हीरो बन गए। इसके अलावा बाई फैमिली को एक स्कम बैग की जरूरत थी, तो हमारी फोर्थ जनरेशन के क्लैन एल्डर स्कम बैग भी बन गए, यानी नीच गिरा हुआ। वो हीरो है फिर या स्कम बैग, ये लोगों के देखने के नजरिए से पता चलता है। जिनसन कहता है, ये रैंक फाइव गु मास्टर के लिए बहुत शर्म की बात है। लिटिल ब्रदर, शायद इससे तुम्हें प्रॉफिट हुआ होगा, है ना? फेंग युआन कहता है, बहुत ज्यादा समय हो गया है, उसके ज्यादातर गु मर चुके हैं, बस मुझे उसका लिकर वॉर्म ही मिला है। जिनसन कहता है, लिटिल ब्रदर मुझसे झूठ मत बोलो, अगर हमारा बिजनेस हुआ तो हम पार्टनर्स बन जाएंगे और मैं ये किसी से नहीं बताऊंगा। मुझे सच सच बताओ, इससे तुम्हें कितना फायदा हुआ? जिस पर फेंग युआन कुछ भी नहीं बोलता है। जिनसन कहता है, ठीक है, कम से कम मुझे ये तो पता है कि फ्लावर वाइन मॉन्क के पास रैंक फाइव का थंडर मील अर्थ वुल्फ स्पाइडर है। उसके पास एक बड़ी बॉडी है और वो अंडरग्राउंड बिल बना सकता है। वो राइचस पाथ दाओ मास्टर से दूर हो सकता था क्योंकि उसके पास ये thunder meal earth wolf spider था। फेंग युआन कहता है, ओह ऐसी भी कोई बात थी। जिनसन आगे कहता है, मैं पिछले साल अपने विलेज आया था और मैंने इसी लेजेंड के बारे में सुना था। मुझे ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग लगा, इसलिए मैंने घर जाकर थोड़ी सी research की। Thunder meal earth wolf spider flower vine monk का इंसेपरेबल है। इंसेपरेबल मतलब यानी जो जुड़ा हुआ हो। मुझे लगता है कि उसी ने इस गुफा को खोदा है, वरना किंग माओ माउंटेन पर इस तरह की गुफा कैसे होती। तो मेरे छोटे भाई मुझसे छुपाना बंद करो, अगर फ्लावर वाइन मॉन्क यहीं पर है तो उसका अर्थ वुल्फ स्पाइडर यहीं कहीं होना चाहिए। फेंग युआन कहता है, तुमने अच्छा लॉजिक लगाया, लेकिन फ्लावर वाइन मॉन्क ने प्रोजेक्शन में कहीं भी उसे नहीं निकाला, या फिर शायद फोर्थ जनरेशन के क्लैन एल्डर ने उसे पहले ही मार डाला हो। जिनसन कहता है, तो क्या हो सकता है? तभी वहां पर अंधेरा हो जाता है। जिनसन चिल्लाने लगता है, ये क्या हो रहा है, यहाँ अचानक अंधेरा कैसे हो गया? तभी वो इमेज चेंज हो जाती है, जिससे जिनसन हैरान हो जाता है और चिल्लाते हुए कहता है, ये इमेज तो चेंज हो गई। तभी उसमें से फ्लावर वाइन मॉन्क के हंसने की आवाज आने लगती है। फिर हमें फ्लावर वाइन मॉन्क को दिखाया जाता है, जो जख्मी हालत में हंसते हुए कहता है, फ्यूचर पर्सन, मैं फ्लावर वाइन मॉन्क हूँ, कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुम कौन हो, लेकिन अब तुम मेरे सक्सेसर बनोगे। ये सुनकर जिनसन हैरान हो जाता है और अपने मन में कहता है, इस छोटे से किंग माओ माउंटेन में रैंक फाइव गु मास्टर की इनहेरिटेंस है। एक रैंक थ्री गु मास्टर फाइनल एल्डर बन जाता है और एक रैंक फोर गु मास्टर विलेज हेड बन जाता है और एक रैंक फाइव गु मास्टर। वो कुछ आगे कहता है, उससे पहले फ्लावर वाइन मॉन्क कहता है, तुम पिछले सौ दिनों से मेरी इमेज की तरह चल रहे हो, बस ये मुझे विश्वास दिलाने के लिए काफी है कि तुम गुओ क्लैन के लिए अच्छी फीलिंग नहीं रखते हो। ये बहुत अच्छा है, मेरी इनहेरिटेंस तुम्हारी होगी, लेकिन मेरी एक शर्त है, तुमको मेरे लिए गुओ क्लैन को खत्म करना होगा और इस पूरे माउंटेन को मिटा दो, कुछ भी पीछे मत छोड़ो। ये सुनकर जिनसन कहता है, flower vine monk demonic path गु मास्टर था, लेकिन अगर मैं इसकी इनहेरिटेंस लेता हूँ तो क्या मुझे ऐसा कुछ करना चाहिए जैसा ये बोल रहा है? नहीं, स्ट्रेंथ का अच्छाई और बुराई से कुछ लेना देना नहीं है। इसके अलावा वो पहले से ही मर चुका है, मुझे बस उसके इनहेरिटेंस को लेना है और बाकी सब चीजें नजरअंदाज कर देनी है। गॉड की तरफ से ब्लेसिंग है, भले ही मैं थर्ड क्लास टैलेंट हूँ, लेकिन अगर मैं इसके इनहेरिटेंस को पा जाता हूँ तो मैं जियाफू के साथ कॉन्टेस्ट कर सकता हूँ। तभी उसे फेंगयुआन के बारे में याद आता है और वो आगे कहता है, मुझे क्या करना चाहिए, क्या मुझे इसके साथ इनहेरिटेंस को बराबर बांट लेना चाहिए? नहीं, ये मैं नहीं कर सकता, तो मैं उसे मार डालूंगा। बस मुझे उसे मारना है और फ्लावर वाइन मॉन्क की इनहेरिटेंस मेरी हो जाएगी। ये मेरा चांस है, मैं किसी और के साथ इसे बांट नहीं सकता। फिर वो फेंगयुआन को मारने के लिए एक प्लान बनाता है और कहता है, मैं उससे इस इनहेरिटेंस के बारे में पूछूंगा और उसे बराबर बांटने के लिए कहूंगा, लेकिन जैसे ही वो अपना गार्ड डाउन करेगा मैं उसे मार दूंगा। और ये बहुत अच्छी जगह है, अगर मैं इसे मार भी देता हूँ तो इसे कोई भी नोटिस नहीं करेगा। फिर वो फेंगयुआन से बात करने के लिए अपना सिर पीछे घुमाता है और हंसते हुए फेंगयुआन से कुछ कहने की कोशिश करता है, लेकिन वो सामने देखकर हैरान हो जाता है क्योंकि फेंगयुआन ने उसके सर को बीच से काट दिया होता है, जिससे वो वहीं पर मर जाता है। फेंगयुआन उससे कहता है, अगर तुम्हें किसी को मारना है तो इतना मत सोचो। फिर हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर बहुत जोरों की बारिश हो रही होती है और उसी में वो कारवां वापस जा रहा होता है। सभी मॉर्टल्स पर अपनी चीजों पर ध्यान देते हुए उसे ले जा रहे होते हैं और वो सभी किंग माउ माउंटेन वालों से अलविदा कहते हैं और कहते हैं, हम अगली साल फिर से मिलेंगे। दूसरी तरफ एकेडमी एल्डर जो उस कारवां को जाते हुए देख रहे होते हैं और कहते हैं, फ्यूचर बहुत अनएक्सपेक्टेड है, इनमें से कई चेहरे मुझे अगले साल देखने के लिए नहीं मिलेंगे। चाहे कुछ भी हो, बिजनेस करना या फिर विलेज में काम करना, जीवन जीना इतना भी आसान नहीं है। और उस बारिश को फेंगयुआन भी एंजॉय कर रहा होता है। फेंगयुआन कहता है कि ज्यादा बारिश एनवायरनमेंट को साफ कर देगी, जिससे डिटेक्टिंग मेथड कमजोर पड़ जाएंगे। इस तरह से जिनसन की बॉडी थोड़े समय के लिए किसी को नहीं मिलेगी। जिनसन भले ही कमजोर था लेकिन उसका स्पेशल स्टेटस था। कारवां के लोग अभी बिजी हैं, इसीलिए उन्हें जिनसन के लापता होने का अभी उन्हें पता नहीं चला होगा, लेकिन वो समय दूर नहीं जब जियाफू इसकी जांच करने के लिए वापस आएगा, तब वो असली चैलेंज होगा। साथ ही इससे जियाफू के कैरेक्टर का टेस्ट होगा। अगर वो अपने छोटे भाई के एग्जिस्टेंस को बर्दाश्त नहीं कर सकता तो वो उसे फैमिली हेड की पोजीशन को कैसे दे सकता है। यह जिनसन ने अपने फादर के इंटेंशन को कभी नहीं समझा। हालांकि उसके पास थोड़ी सी इंटेलिजेंस थी लेकिन वो काफी नहीं थी। ये बहुत बुरी बात है कि मैंने अपने शतरंज का एक अच्छा प्यादा खो दिया, और वो होता तो मैं उसे अच्छे से यूज कर सकता था। सबसे पहले स्मगलिंग के लिए और फ्यूचर में जिसे मारता उसके ट्रेजर को हड़पने के लिए एक नेटवर्क को स्टैब्लिश करने में मदद कर सकता था। और मैं डार्कनेस में रह के यानी पीछे से साइडो इमेज का यूज करके किंग माई माउंटेन को भड़का सकता हूँ और उससे उठी वॉर को खत्म करके उससे बेनिफिट ले सकता हूँ। और तीसरा, मैं उन फैमिलीज पर भरोसा करके मैं उनको अपना रास्ता बनाऊंगा। फ्यूचर में जिया फैमिली के डिस्ट्रीब्यूट की वजह से एक लार्ज स्केल पर गो फाइटिंग कॉम्पिटिशन होगा और इससे बहुत ज्यादा फायदा होगा। लेकिन अब बहुत देर हो चुकी है और इतनी बुरी किस्मत के लिए सिर्फ तुम अपने आप को दोष दे सकते हो। और मैं उसकी बॉडी को पूरी तरीके से हटाने और सारे सबूतों को मिटा नहीं सका, लेकिन फ्यूचर की कमियों से दूर रहने के लिए मैं एक दिन उस गुफा में नहीं जाऊंगा जब तक कि वो बस उसके गुमशुदा होने की जांच शुरू न कर दें। लेकिन ये अच्छा है, मैं इस समय का यूज मिडिल स्टेज से ब्रेक थ्रू करने के लिए कर सकता हूँ, जिससे मैं फ्लावर वाइन मॉन्क की इनहेरिटेंस को सक्सीड करने के लिए और भी कॉन्फिडेंट हो जाऊंगा। आखिरकार डिमोनिक पाथ राइचियस पाथ की तरह इतना कोमल नहीं होता। अगर कुछ गलत होता है तो मैं अपनी जान गंवा दूंगा। वो भी एकेडमी एल्डर की तरह एक बात कहता है कि लाइफ अनप्रेडिक्टेबल है, और हो भी क्यों ना, क्योंकि लाइफ इंटरेस्टिंग है। साथ ही वो वहां से जाने लगता है और आगे कहता है, जिया जिनसन, सच में मैं तुम्हें मारना नहीं चाहता था। और फेंगयुआन ने जिनसन को इसलिए नहीं मारा होता कि वो इनहेरिटेंस को पाना चाहता था, बल्कि इसलिए मारा होता है क्योंकि वो फेंगयुआन को धोखा देना चाहता था, इसलिए मारा होता है। फिर हमें चार दिन बाद मार्शल एरिना का सीन दिखाया जाता है, जहां पर सभी बच्चों का फाइटिंग कंपटीशन चल रहा होता है और फेंगयुआन और फेंगजोंग में फाइट चल रही होती है। लेकिन फेंगयुआन उसे एक किक मारकर उसे एरिना से बाहर फेंक देता है, जिसे दूसरे डिसाइबल संभालते हैं और अनाउंस किया जाता है कि गुओ फेंगयुआन को स्टेज से किक मारकर बाहर फेंक दिया गया है और गुओ फेंगयुआन ने लगातार 33 बार विन किया है। तभी फेंगजोंग फेंगयुआन से कुछ कहने वाला होता है, लेकिन उसके मुंह से खून निकलता है और वो जोर जोर से खांसने लगता है। फेंगयुआन कहता है, पहले तुम्हें अपनी इंटरनल इंजरीज को ध्यान रखना चाहिए। वहाँ खड़े डिसाइबल कहते हैं, फेंगजोंग को तब तक पीटा गया जब तक उसने अपने मुंह से खून नहीं फेंक दिया। ये फाइट बहुत स्केरी है, वो अपने छोटे भाई पर ही नरमी नहीं दिखा रहा, अब मैं उससे फाइट नहीं करना चाहता। और फिजिकल इंस्ट्रक्टर फेंगजोंग को संभालते हैं और उससे कहते हैं, ये छोटी सी चोट है, इसके बारे में तुम चिंता मत करो, इलाज होने के बाद तुम कुछ दिनों के लिए आराम करना, लेकिन तुम्हें अगले कुछ दिनों के लिए अपनी मार्शल आर्ट ट्रेनिंग को बंद करना होगा, तुम कोई इंटेंस एक्सरसाइज भी नहीं कर सकते। ये सुनकर फेंगजोंग को फेंगयुआन के ऊपर बहुत गुस्सा आता है। तभी फिजिकल इंस्ट्रक्टर दूसरे डिसाइबल्स को आने के लिए कहते हैं, लेकिन सभी डिसाइबल्स अपना सिर नीचे कर लेते हैं और कोई कुछ नहीं बोल रहा होता है। साथ ही फिजिकल इंस्ट्रक्टर अपने मन में कहते हैं कि एल्डर ने कहा था आजकल फेंगयुआन कुछ ज्यादा हावी हो रहा है, तो उसे हमें दबाने के लिए कहा, वरना सभी डिसाइबल उससे दबा हुआ महसूस करेंगे और फिर से अपना सिर ऊंचा नहीं उठा पाएंगे, वो एक भयानक भेड़ और मेमने में बदल जाएंगे। फिजिकल इंस्ट्रक्टर उन सभी से चिल्लाते हुए कहते हैं, तो अगला कौन आएगा? क्या हुआ, तुम सभी इतना क्यों डरे हुए हो? उसके तीन हाथ और छह पैर नहीं है, अपना साहस बाहर निकालो और एक गो क्लैन के डिसाइबल की तरह अपने प्राइड को दिखाओ। वो डिसाइबल्स कहते हैं, वो बहुत स्ट्रांग है, हम उसे हरा नहीं सकते, यहाँ तक कि फेंगजोंग भी उसे हरा नहीं पाया जो फर्स्ट क्लास टैलेंट है, तो हम उसे क्या ही हरा पाएंगे। ये सुनकर इंस्ट्रक्टर बहुत गुस्सा हो जाते हैं और अपने मन में कहते हैं, बेवकूफ बच्चों, फेंगयुआन अब बदला नहीं ले रहा है क्योंकि अब उसके पास स्ट्रेंथ नहीं बची है। अगर हम स्टेज में कई बच्चों को भेजते हैं तो वो आखिर में हार जाएगा। फिर इंस्ट्रक्टर उन सभी को इंकरेज करने के लिए उन सभी से कहते हैं, जो तुम्हें हारा हुआ महसूस कराती है वो तुम्हारा ओपोनेंट नहीं बल्कि वो तुम्हारा दिल है। वो तीस मैच लड़ चुका है, मुझे यकीन है अगर तुम और थोड़ी मेहनत करोगे तो तुम उसे आखिर में पक्का हरा दोगे। उनमें से एक डिसाइबल कहता है, इंस्ट्रक्टर आप पहले भी यही कह रहे थे, मुझे लगता है कि आपको इस पर खुद विश्वास नहीं है। ये सुनकर इंस्ट्रक्टर और भी गुस्सा हो जाते हैं और फेंगयुआन से कहते हैं, फेंगयुआन ये तुम्हारी भी गलती है, तुम्हें अपने क्लासमेट के साथ अपने एक्सपीरियंस को शेयर करना चाहिए और उनके साथ अपने मूव्स को एक्सचेंज करना चाहिए। अगर और किसी बच्चे के मुंह से खून की उल्टी होती है तो मैं इसे तुम्हारी नुकसान की तरह घोषित कर दूंगा। ये सुनकर फेंगयुआन मुस्कुराता है और इंस्ट्रक्टर से कहता है, आप गलत हैं, नेचुरली जब हम फाइट कर रहे हैं या फिर ट्रेनिंग कर रहे हैं हमें उसमें अपना सब कुछ लगा देना चाहिए, वरना ट्रेनिंग का क्या मतलब। या फिर ऐसा कुछ है जब हम फ्यूचर में वॉर के लिए जाएंगे तब अपोनेंट हम पर नरमी दिखाएंगे। ये सुनकर इंस्ट्रक्टर उसके ऊपर चिल्लाने लगते हैं और उससे कहते हैं, बदतमीज, तुम अभी भी अपने साथियों को इंजर्ड करने का बहाना ढूंढ रहे हो। फेंगयुआन कहता है, इंस्ट्रक्टर आप फिर से गलत हैं, आप ही हैं जिन्होंने ट्रेनिंग मैच का प्लान किया और आपने विनर को 20 स्पिरिचुअल स्टोन देने को कहा। क्या आपको लगता है कि आपके बिना इंकरेज करे हुए इन लोगों को चोट लगती? ये सुनकर इंस्ट्रक्टर उसके ऊपर और भी गुस्सा हो जाते हैं और उसे चिल्लाते हुए कहते हैं, बदतमीज, क्या तुम अभी भी अपना फर्स्ट प्लेस चाहते हो? अगर तुमने मुझसे दोबारा बहसबाजी की तो मैं तुम्हें इससे निकाल दूंगा। फेंगयुआन उस एरिना से बाहर जाने लगता है और इंस्ट्रक्टर से कहता है, ये बस बीस स्पिरिचुअल स्टोन है, क्या आपको लगता है कि मैं इन्हें पाना ही चाहता हूँ? वो डिसाइपल्स कहते हैं, फेंगयुआन क्या है? इंस्ट्रक्टर भी उसका कुछ नहीं कर पाए, अगर मुझे पता होता कि ऐसा होने वाला है तो मैं बाद में ही जाता। वहीं दूसरी तरफ इंस्ट्रक्टर कहते हैं, ये बच्चा तो बहुत कमीना है। फिर वो उन सभी डिसाइपल से कहते हैं, तो तुम सभी अब किस लिए खड़े हो? जो डिसाइपल स्टेज पर नहीं आए हैं वो सभी ऊपर आए, क्या तुम सभी को अब बीस स्पिरिचुअल स्टोन का इनाम नहीं पाना है? ये सुनकर वो सभी बच्चे जाने के लिए तैयार हो जाते हैं। दूसरी तरफ फेंगयुआन इतनी फाइट करने की वजह से थका होता है और कहता है, हमेशा एक्सपीरियंस ही काम नहीं आएगा, भले ही मेरे पास बहुत ज्यादा बैटल एक्सपीरियंस हो, लेकिन ये एक बच्चे की बॉडी है, लगातार फाइट करने की वजह से आखिरकार ये अपनी लिमिट तक पहुंच ही गई। और वहीं एकेडमी एल्डर उसे ऊपर से घूरे जा रहे होते हैं। फेंगयुआन कहता है, मुझे यकीन है इस सब के पीछे एल्डर का हाथ है जो जानबूझकर मेरे लिए सारी चीजों को मुश्किल बना रहे हैं, लेकिन इसका अंदाजा मैंने पहले ही लगा लिया था कि ऐसा कुछ होने वाला है। एल्डर मेरी इनविंसिबल इमेज को खत्म करना चाहते हैं और जब मैं हार जाऊंगा, जो हर किसी के पास नहीं है, और जब मैं हार जाऊंगा तब ये मेरी इनविंसिबल वाली चीज खत्म हो जाएगी और तब सभी डिसाइपल्स का डर खत्म हो जाएगा, जिससे उनकी फाइटिंग स्पिरिट अवेक हो जाएगी और ये उनके अंदर कभी न हारने वाली इच्छा को डालेगा और इसके लिए वो मुझे फेल होता हुआ देखना चाहते हैं। लेकिन मुझे भी इस दबाव की जरूरत थी ताकि मैं इसके साथ और भी आसानी से स्पिरिचुअल स्टोन को निकाल सकूं और इन फाइट्स का उद्देश्य मेरे डोमिनेंस को बनाए रखना है और ये आज से मेरे सप्रेशन रैली की शुरुआत है। साथ ही अब मुझे एल्डर्स के एक्शन पर ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। वहीं दूसरी तरफ एकेडमी एल्डर कहते हैं कि इस बदमाश बच्चे को पकड़ना मुश्किल है, ये एकेडमी रूल्स को बहुत अच्छे तरीके से जानता है और वो कभी भी गलती नहीं करता है। हालांकि वो हमेशा क्लास में सोता रहता है, लेकिन जब उससे कोई सवाल पूछा जाता है तो वो हमेशा सही जवाब देता है। उसके डोमिनेंस को सप्रेस करना मुश्किल है। इस एकेडमी के एल्डर होने की वजह से हर डिसाइबल को इक्वल ट्रीट करना ही मेरा आदर्श है। मैंने ऐसे भी डिसाइबल्स देखे हैं जो इससे दस गुना ज्यादा रूटलेस हैं, लेकिन ऐसा कोई डिसाइबल नहीं था जिससे मुझे नफरत थी। बहुत लंबे समय से मेरा दिल शांत था और सभी के लिए बराबर था, लेकिन मुझे फेंगयुआन से निपटने के लिए कोई तरीका क्यों नहीं मिल रहा? मुझे पता है क्यों, क्योंकि वो बच्चा एरोगेंस के साथ पैदा हुआ है जो उसकी हड्डियों तक में गहरी जड़ें जमा चुका है। सभी डिसेबल उसे सहन करते हैं क्योंकि वो सभी उससे डरते हैं, लेकिन इस फेंगयुआन ने कभी कोई डर नहीं दिखाया, यानी शुरू से ही उसने मुझे या एकेडमी को अपने सर आंखों पर कभी नहीं रखा। इस तरह का पर्सन जो अपने क्लैन के लिए कोई भी रिस्पेक्ट नहीं रखता, वो फ्यूचर में हमारे क्लैन के लिए कैसे काम कर सकता है? हमें उसे सप्रेस करना होगा, वरना अगर दूसरे डिसेबल्स उसे फॉलो करना शुरू कर देते हैं तो हम डिसेबल्स को मैनेज नहीं कर पाएंगे। लेकिन अभी तक मुझे ये नहीं पता चला कि मैं उसे कैसे हैंडल करूं और मैं एक गुंडे की तरह एक्ट नहीं कर सकता।
और ना ही उसकी गलतियां ढूंढ सकता हूँ। ऐसा लगता है कि फंगयुआन के डोमिनेंस को सप्रेस करने के लिए हमें तब तक इंतजार करना होगा जब तक सभी डिसाइबल्स रैंक वन के गु मास्टर नहीं बन जाते। यानी फंगयुआन का टैलेंट कम है जिसकी वजह से सारे डिसाइबल्स उससे पहले रैंक वन के गु मास्टर बन जाएंगे। लेकिन मुझे ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है, फंगयुआन अभी भी यंग है, हम धीरे धीरे उसे शांत कर सकते हैं। अगर वो रिसोर्सेज चाहता है तो उसे अभी भी पोजीशन और रिवॉर्ड के लिए कम्पीट करना होगा और जैसे जैसे समय बीतेगा उसे हमारी क्लाइंट की सारी चीजें कंट्रोल में रखेंगे और उसे जाने नहीं देंगी। रिवॉर्ड और पनिशमेंट सिस्टम गहराई तक जड़ें जमा लेती हैं, किसी के लिए भी सिस्टम से दूर जाना आसान नहीं है। ये है सिस्टम और रूल्स की पावर, और तुम तो बस पंद्रह साल के बच्चे हो। भाई खड़ा होके आसमान को देख रहा होता है, तभी पीछे से मोयान आती है जो उससे कहती है, लिटिल ब्रदर मैंने सुना कि आज तुम इंजर्ड हो गए थे। जिस पर मोबाई कहता है, सिस्टर अगर आपको लगता है इससे मुझे डिप्रेशन हो जाएगा तो आप ज्यादा सोच रही हैं। मोयान कहती है, बिल्कुल तुम हमारी फैमिली के होने वाले हेड हो तो तुम्हें एक छोटी सी इंजरी कैसे डरा सकती है। और साथ ही वो उसके सिर को थपथपाती है। मोबाई कहता है, मुझे पता है कि आपको मेरी चिंता है, आपको अब मेरे सिर को ऐसे थपथपाना नहीं चाहिए। भले ही मैं इस बार हार गया, लेकिन मैं देख पा रहा था कि फेंगयुआन हाँफ रहा था। वो इतना भी स्ट्रांग नहीं है जितना सब उसके बारे में सोचते हैं। एक दिन पक्का मैं उसे हरा दूंगा। ये देखकर मोयान कहती है, जैसा हमारी फैमिली के सक्सेसर को होना चाहिए, लेकिन अभी के लिए तुम इंजर्ड हो, इसीलिए तुम्हें कुछ दिन के लिए मार्शल आर्ट ट्रेनिंग नहीं करनी चाहिए। मोबाई कहता है, मुझे पता है, अब मेरा प्लान कल्टीवेट करके प्राइमल स्पेस के मिडिल स्टेज में ब्रेक थ्रू करना है। ये सुनकर मोयान कहती है, तो अब तुम्हारे बारे में मुझे कोई चिंता नहीं रहेगी। मैं अपनी क्लास में वाइस प्रेसिडेंट थी, लेकिन अगर तुम अपनी क्लास में प्रेसिडेंट बन जाते हो तो मुझे कोई रिग्रेट नहीं रहेगा। मोयान उससे कहता है, सिस्टर आप चिंता मत करो, मैं पक्का अपनी क्लास का प्रेसिडेंट बनूंगा। फिर हमें ची फैमिली का सीन दिखाया जाता है जहां पर ची लैन चेनचंगन की मदद कर रहे होते हैं उसे मिडिल स्टेज में ब्रेक थ्रू करने के लिए, क्योंकि वो एक थर्ड क्लास टैलेंट होता है और ची लैन ने सभी को धोखा देके उसे सेकंड क्लास टैलेंट दिखाया होता है, क्योंकि वो अपनी फैमिली की इज्जत को बनाए रखना चाहते हैं। चेनचंगन उनसे कहता है, ग्रैंडपा इसके लिए thank you, हर तीन दिनों में आप मेरी बॉडी में प्राइमल एसेंस डालते हैं और इसकी वजह से आप थक जाते होंगे। ची लैन कहते हैं, तुम सिर्फ थर्ड क्लास टैलेंट हो, अगर ब्रेक थ्रू करने के लिए तुम्हारे टैलेंट पर भरोसा करें तो इसमें बहुत देर लगेगी और इससे तुम्हारा टैलेंट भी एक्सपोज हो सकता है। हालांकि ये मेथड थोड़ा सा खतरनाक है, लेकिन इसे हमें ट्राई करना चाहिए और इसके रिजल्ट अच्छे नहीं है, लेकिन इस मेथड का रिजल्ट एक ही है। मेरा सिल्वर व्हाइट प्राइमल एसेंस अभी भी तुम्हारे लिए एक बड़ा रिसोर्स है प्राइमल एसेंस का, लेकिन जितना ज्यादा एक्सटर्नल प्राइमल एसेंस होगा उतना ही इम्प्योर प्राइमल स्पेस होगा, जिससे फ्यूचर में तुम्हारी कल्टीवेशन में लिमिट लग सकती है। यह सुनकर चंचंगन कहता है, मैं अपनी ची फैमिली के फ्यूचर के लिए अपने फ्यूचर की संभावनाओं को त्याग दूंगा। ची लैन कहते हैं, बहुत अच्छा, तुम अच्छा सोच रहे हो। हेवन हमेशा सबको एक आशा की किरण दिखाता है। अगर फ्यूचर में तुमको क्लीनिंग वाटर को मिल जाएगा तो तुम अपने प्राइमल स्पेस को साफ कर सकते हो और उसके इम्प्योरिटीज हटा सकते हो। ये सुनकर चंचंगन हैरान हो जाता है और कहता है, क्या ऐसा सच में हो सकता है? ची लैन आगे कहते हैं, इसके लिए मैं तुम्हारे लिए एक लिकर वर्म खोज रहा हूँ, जिसके लिए मैं अपने कनेक्शंस का भी यूज कर रहा हूँ। ये को तुम्हारे प्राइमल एसेंस को नरिश करने में तुम्हारी मदद करेगा। इसका कोई भी सीक्वल नहीं रहेगा, साथ ही इसका इफेक्ट भी बहुत अच्छा होगा, लेकिन इस लिकर वॉर्म को ढूंढना बहुत मुश्किल है। जेंट्स कहते हैं कि कुछ गु गु मास्टर के टैलेंट को चेंज कर सकते हैं, लेकिन मैंने कभी भी अपनी पूरी लाइफ में ऐसा गु नहीं देखा, लेकिन मैं आशा करता हूँ कि ऐसा मौका तुम्हें जरूर मिले। दूसरी तरफ हमें फेंगजोंग का सीन दिखाया जाता है जो दो स्पिरिचुअल स्टोन को एक साथ ऑब्जर्व कर रहा होता है, जिसे ऑब्जर्व करने के बाद वो अपनी आंखें खोलता है और कहता है, मुझे लगता है कि जब कल्टीवेशन करते हैं तो समय जल्दी बीतता है, पलक झपकते ही रात हो चुकी है। साथ ही वो खुश भी होता है और कहता है, भले ही मेरे पास ज्यादा स्पिरिचुअल स्टोन ना हो, लेकिन मैं एक फर्स्ट क्लास टैलेंट हूँ। मुझे लग रहा है कि मैं तीन या चार दिनों में मिडिल स्टेज में ब्रेक थ्रू कर लूंगा। फिर वो फेंगयुआन के बारे में सोचता है और कहता है, भले ही मेरी मार्शल आर्ट आप जितनी अच्छी ना हो, लेकिन जहाँ कल्टीवेशन की बात आती है वहाँ पर आप मेरे अपोनेंट नहीं बन सकते। मेरा प्राइमल एसेंस और मेरी रिकवरी स्पीड मेरे भाई से टू टाइम्स ज्यादा है। भले उसके पास मुझसे ज्यादा स्पिरिचुअल स्टोन हो, लेकिन वो मुझसे फास्ट नहीं हो सकता। ब्रदर, इस बार मैं आपको फर्स्ट क्लास टैलेंट की ताकत दिखाऊंगा। और फेंगयुआन भी मिडिल स्टेज में जाने की तैयारी कर रहा होता है और कहता है, बस थोड़ा सा और, और मैं मिडिल स्टेज में ब्रेक थ्रू कर लूंगा, लेकिन अगर इस बीच कोई मुझे इंटरप्ट करता है तो मैं फेल हो जाऊंगा, इसीलिए मुझे इस शांत रात का फायदा उठाना चाहिए और मिडिल स्टेज में ब्रेक थ्रू करना चाहिए। फिर वो आंखें बंद करके अपने प्राइमल स्पेस पर फोकस करता है, जिसमें प्राइमल एसेंस का सैलाब आया होता है और वो धीरे धीरे ऊपर उठ रहा होता है। और इसी तरीके से थोड़ा थोड़ा करके फेंगयुआन फाइनली मिडिल स्टेज में ब्रेक थ्रू कर लेता है और ये करने में रात से दिन हो जाता है। फेंगयुआन खुश होता है और कहता है, तो फाइनली मैं मिडिल स्टेज में आ चुका हूँ और दोपहर भी हो चुकी है। तभी गार्ड्स फेंगयुआन के दरवाजे पर लात मार के अंदर आ जाते हैं और उससे चिल्लाते हुए कहते हैं, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई बिना किसी वजह के क्लास छोड़ने की, हमारे साथ आओ, एकेडमी एल्डर तुम्हें ढूंढ रहे हैं। दूसरी तरफ हमें क्लास का सीन दिखाया जाता है जहां पर सभी बच्चे फेंगयुआन के बारे में ही बात कर रहे होते हैं और कहते हैं, फेंगयुआन तो आज सच में क्लास नहीं आया, फेंगयुआन बहुत बोल्ड हो रहा है, आज क्लास को तो खुद एकेडमी एल्डर लेने वाले थे, एकेडमी एल्डर ने कुछ गार्ड को भेजा है फेंगयुआन को ढूंढने के लिए, ऐसा लगता है कि अब बस उसका हो गया है। वहीं एकेडमी एल्डर कहते हैं, फेंगयुआन कल मैं इसके बारे में ही सोच रहा था कि मैं तुम्हें क्यों पकड़ नहीं सकता, लेकिन आज ऐसा लगता है लेकिन तुम खुद मेरे दरवाजे पर चलकर आए हो, आखिरकार तुम पंद्रह साल के बच्चे ही हो, लगता है मैंने तुम्हें ओवर एस्टिमेट कर दिया। जब वो आएगा तो मैं उसकी स्पीड को शांत करने के लिए उसे तीन घंटे बाहर खड़ा करके उसे पनिश करूंगा। दूसरी तरफ डिसाइबल्स कहते हैं, ऐसा लग रहा है कि एकेडमी एल्डर बहुत गुस्से में है, अभी हमें एक बहुत अच्छा शो देखने के लिए मिलेगा। फेंगजोंग कहता है, आपने एल्डर्स की अथॉरिटी को चैलेंज कर दिया है, आपको कोई भी पनिशमेंट मिले लेकिन इसमें बस आपका ही दोष होगा। तभी कोई दरवाजे को खटखटाता है, जिससे सभी को पता चल जाता है कि गार्ड आ चुके हैं और वो बड़े दांत वाला बच्चा जिसका नाम जिंग होता है वो दरवाजे को खोलने के लिए भागता है। साथ ही वो हंसते हुए फेंगयुआन का नाम लेता है और उस दरवाजे को खोलता है, लेकिन वो सामने देखकर डर जाता है और धड़ाम से पीछे की ओर गिर पड़ता है, जिससे सभी की नजर उसकी तरफ जाती है। और फेंगयुआन अपने खून से रंगे हुए हाथ से दरवाजे को पकड़ता है और गार्ड के बालों को पकड़कर सामने आता है। सभी उसकी तरफ देखकर हैरान होते हैं क्योंकि फेंगयुआन ने उस गार्ड को बहुत बुरी तरीके से मारा होता है और साथ ही उसने उसके एक हाथ को उखाड़ कर फेंक दिया होता है। फेंगयुआन को ऐसे देखकर सभी बच्चे डर जाते हैं और जोर जोर से चिल्लाने लगते हैं कि फेंगयुआन ने किसी को मार दिया है और वो एक मर्डरर है, जिस पर दूसरे डिसेबल कहते हैं, ये एक गार्ड है, ये एक एल्डर टीचर का गार्ड है। जिसे सुनकर एल्डर फेंगयुआन की तरफ देखते हैं और ये देखकर वो बहुत गुस्सा हो जाते हैं और चिल्लाते हुए उससे कहते हैं, तुमने अपने आप को समझ क्या रखा है, अगर तुमने बेवजह गार्ड्स को मारा है तो तुम्हें रूल्स के अकॉर्डिंग बहुत बड़ी सजा मिलेगी। ये सुनकर फेंगयुआन कहता है, एल्डर इसके लिए मेरे पास एक रिपोर्ट है, एल्डर अपने मन में कहते हैं, फेंगयुआन तुम बहुत बड़ी गलती करने जा रहे हो, तुम अपने लिए बस एक गड्ढा खोद रहे हो, चलो देखते हैं कि तुम अपने आप को कैसे समझाते हो। फेंगयुआन कहता है, एल्डर इन दोनों की इंटेंशन अच्छी नहीं थी। सभी जानते हैं कि जब गु मास्टर कल्टीवेशन कर रहे होते हैं तो उन्हें डिस्टर्ब नहीं किया जा सकता, खासकर तब जब वो ब्रेक थ्रू करने वाले हों। डिस्ट्रैक्शन न सिर्फ ब्रेक थ्रू को फेल कर देगी बल्कि प्राइमल स्पेस भी डैमेज हो सकता है। जब मैं ब्रेक थ्रू के एज पर था तभी ये दोनों दरवाजा तोड़कर अंदर घुस आए, लेकिन शुक्र है कि इनके अंदर घुसने से पहले मैं ब्रेक थ्रू कर चुका था, वरना जो नुकसान होता वो कभी वापस नहीं हो सकता था। और साथ ही ये दोनों अपनी गलतियां नहीं मान रहे थे और सेखिया भगाते हुए कहा कि मुझे पीटना चाहते हैं, और इन्होंने हमारे एंसेस्टर का भी मजाक उड़ाया और कहा कि मेरी कल्टीवेशन को डिस्टर्ब करना ये एकेडमी एल्डर का डिसीजन है। मुझे इनकी बात पर यकीन नहीं हुआ, इसीलिए मैंने उन दोनों का जमकर विरोध किया, लेकिन ये दोनों स्ट्रॉन्ग मार्शल आर्टिस्ट थे और उन दोनों को हराने के लिए मुझे अपनी लाइफ को दांव पर लगाना पड़ा। और ये देखते हुए कि ये दोनों एकेडमी गार्ड हैं, मैं उन्हें मारना नहीं चाहता था, इसीलिए मैंने उन्हें इतना ज्यादा जख्मी कर दिया है। बस यही हुआ था। मुझे पता है कि आप मुझे जस्टिस देंगे। एकेडमी एल्डर के साथ वो सारे डिसाइपल्स हैरान होते हैं और कहते हैं, तुमने अभी अभी क्या कहा? क्या तुम मिडिल स्टेज पर आ चुके हो? नहीं हो सकता, वो सिर्फ थर्ड क्लास टैलेंट का एक कचड़ा है, वो सबसे पहले मिडिल स्टेज में कैसे जा सकता है? वो झूठ बोल रहा है, वो सिर्फ एकेडमी के पनिशमेंट से डरता है। हाँ यही होगा। एकेडमी एल्डर उससे कहते हैं, तुमने क्या कहा? क्या तुम मिडिल स्टेज पर जा चुके हो? तुम सिर्फ बकवास कर रहे हो। अगर तुम झूठ बोलते पाए जाते हो तो तुम्हारी गलतियां तुम पर सिर्फ बोझ लगेंगी। ये सुनकर फेंगयुआन अपने दोनों हाथों को फैला देता है और कहता है, एल्डर क्या आप मुझे एग्जामिन नहीं करना चाहेंगे? जिसे सुनकर एल्डर उसकी तरफ उसे एग्जामिन करने के लिए आते हैं और वो जैसे ही उसके प्राइमल स्पेस को चेक करते हैं वो हैरान हो जाते हैं और अपने मन में कहते हैं, ये तो सच में मिडिल स्टेज में जा चुका है, ये कैसे हो सकता है? एकेडमी एल्डर को ऐसे खड़ा देखकर सभी डिसाइपल्स कहते हैं, क्या हुआ, रिजल्ट क्या निकला? तभी एकेडमी एल्डर कहते हैं, वो सही है, वो मिडिल स्टेज में ब्रेक थ्रू कर चुका है। ये सुनकर सभी हैरान हो जाते हैं और कहते हैं, ये नहीं हो सकता, ये कैसे हो सकता है, वो तो सिर्फ थर्ड क्लास टैलेंट है। वहीं फेंगजोंग भी हैरानी में खड़ा होता है और कहता है, ये वो कैसे कर सकता है, ये नहीं हो सकता। लेकिन एकेडमी एल्डर को भी धोखा नहीं दिया जा सकता, उसने ये कैसे किया? दूसरी तरफ एकेडमी एल्डर फेंगयुआन से कहते हैं, मुझे यकीन है कि तुम मुझे अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हो कि तुमने मिडिल स्टेज में ब्रेक थ्रू कैसे किया। ये सुनकर फेंगयुआन मुस्कुराता है और कहता है, कड़ी मेहनत करने वाले को हेवन भी रिवॉर्ड देता है और मेरे लगातार ट्रेनिंग करने की वजह से मैं आसानी से ब्रेक थ्रू कर गया। चंचंगन चिल्लाते हुए कहता है, अगर कड़ी मेहनत करने वाले को हेवन रिवॉर्ड देता है तो वो मैं होता जो इस समय पर फर्स्ट प्लेस पर होता। मैंने उसे देखा है, वो बस इधर उधर टहलता रहता है। यह सुनकर एकेडमी एल्डर फेंगयुआन से कहते हैं, क्या तुम झूठ तो नहीं बोल रहे? फेंगयुआन मुस्कुराता है और कहता है, बिल्कुल नहीं। वो दोनों एक दूसरे के सामने खड़े होते हैं। फेंगयुआन को ऐसे खड़ा देखकर एकेडमी एल्डर अपने मन में कहते हैं, वो बच्चा फियरलेस यानी निडर है, वो किसी भी चीज से नहीं डर रहा, उसे धमकाया नहीं जा सकता और ना ही उसे कोई झटका दिया जा सकता है। मैं उसे यहाँ पर सच बोलने के लिए कैसे मजबूर करूँ? वो मिडिल स्टेज में जाने वाला पहला है, लेकिन वो एक थर्ड क्लास टैलेंट है, जरूर ही उसके पास कोई सीक्रेट होगा, लेकिन अगर वो इसके बारे में बताना नहीं चाहता तो मैं उसे बोलने के लिए मजबूर नहीं कर सकता। ऐसा लगता है कि मैं बस उसके सीक्रेट को इन्वेस्टिगेट कर सकता हूँ। फेंगयुआन एकेडमी एल्डर से कहता है, एल्डर मैं अभी भी गार्ड्स को लेकर डरा हुआ हूँ, अब आप उनके साथ क्या करेंगे?
उनका पहले ही बहुत सारा खून बह चुका है, अगर आप जल्द ही उन्हें ट्रीट नहीं करेंगी तो वो मर जाएंगे। एकेडमी एल्डर कहते हैं, ये डरा हुआ कहाँ से लग रहा है। फिर वो फेंगयुआन से कहते हैं, वो दोनों गार्ड नहीं मरेंगे, मैं उन्हें बचाने के लिए किसी को भेज दूंगा। क्लैन एल्डर कहते हैं, इस कमीने से निपटना बहुत मुश्किल है। सबसे पहले मैंने प्लान बनाया था कि फेंगयुआन ने अपनी क्लास छोड़ दी है तो मैं उससे निपट लूंगा, लेकिन उसने उन दोनों गार्ड्स को हरा दिया और ये अपने टीचर के खिलाफ जाना माना जाता है और उसे क्लैन के रूल के हिसाब से पनिशमेंट दी जाएगी और उसे अपनी गलतियों पर विचार करने के लिए उसे क्लैन जेल में डाल देना चाहिए। लेकिन ये सब तब हुआ जब वो मिडिल स्टेज में ब्रेक थ्रू करने वाला था। अब चीजें पूरी तरह से अलग हो गई हैं। अब उसके पास क्लास को छोड़ने के लिए और गार्ड्स को मारने के लिए एक अच्छा रीजन है, क्योंकि वो पहला है जो मिडिल स्टेज में ब्रेक थ्रू कर पाया है। यही सबसे जरूरी चीज है। लेकिन हैरानी की बात तो ये है कि वो इतनी जल्दी अपने मिडिल स्टेज में चला गया। अगर वो अपने सीक्रेट को बता भी देता है तो भी मैं उसे पनिश नहीं कर सकता। एकेडमी का उद्देश्य सिर्फ टैलेंटेड डिसाइबल्स का पालन पोषण करना है। अगर मैं यंग टैलेंट गु मास्टर को दबा देता हूँ तो इसका मतलब कि मैं गलत चीजें कर रहा हूँ और मैं अपनी पोजीशन का सही से यूज नहीं कर रहा हूँ। इसलिए मुझे सबको इक्वल ट्रीट करना चाहिए और कम से कम मुझे यहाँ तो सबको इक्वल ट्रीट करना चाहिए, क्योंकि सबको इक्वल ट्रीट करना यही एकेडमी का रूल है। मेरे लिए उसे पकड़ना इतना भी आसान नहीं है, तो क्या मुझे उसे जाने देना चाहिए? लेकिन मैं अपना गुस्सा नहीं कम कर सकता। और एकेडमी एल्डर को ऐसे सोचते देखकर फेंगयुआन हंस रहा होता है और अपने मन में कहता है, एकेडमी एल्डर सोच रहे होंगे कि उन्हें मेरे साथ कैसे पेश आना चाहिए, क्योंकि अब चीजें उतनी भी आसान नहीं है जितनी दिखती हैं। और सच कहूँ तो ये एल्डर के साथ मेरी पहली सीधी मुठभेड़ है। वो मुझे दबाने के लिए क्लैंस के रूल्स का यूज करना चाहते हैं, लेकिन उन्होंने ये नहीं सोचा था कि मैं इसका जवाब दे पाऊंगा। मैंने अपने मिडिल स्टेज में ब्रेक थ्रू करने का यूज आसपास की चीजों के बहाव को रुख को मोड़ने के लिए किया। और जहां तक उन दो बदनसीब गार्डों की बात रही तो वो दोनों महज एक सेक्रीफाइस के प्यादे थे जिन्हें इस माइंड गेम में घसीटा गया। वहीं एकेडमी एल्डर कहते हैं, अगर वो उन दोनों गार्डों को मार देता तो मैं उससे वापस से फाइट बैक कर सकता था, लेकिन अभी के लिए मैं कुछ नहीं कर सकता। मुझे नहीं पता था कि एक पंद्रह साल के बच्चे से निपटना इतना मुश्किल होगा। और कोई हैरानी की बात नहीं है कि उसकी इंटेलिजेंस और पोयम की अफवाहें कैसे उड़ रही थी। अब मैं बिल्कुल भी फाइट बैक नहीं कर सकता। फेंग युआन कहता है, आप अपनी पोजीशन की वजह से हार गए हैं, ये आपका सबसे स्ट्रॉन्ग वेपन है, लेकिन यही आपकी सबसे बड़ी कमजोरी भी है। आपको एक ही समय पर सबको इक्वल ट्रीट करना और मुझे पनिश करना ये नामुमकिन है। कम से कम आपके अभी की स्टेटस के साथ तो बिल्कुल भी नहीं। आपको इस समय मेरी एक्सप्लेनेशन को एक्सेप्ट करना होगा। एकेडमी एल्डर कहते हैं, उसकी एक्सप्लेनेशन गलतियों से भरी हुई है। उन दोनों गार्डों को मैंने खुद चूज किया था, इसीलिए ऐसा कभी नहीं हो सकता कि वो दोनों बेवकूफी करें और एंसेस्टर का मजाक उड़ाएं। उसने जानबूझकर सबके सामने ये जाल बिछाया है। मुझे इसे ऐसे ही एक्सेप्ट करना होगा जैसा कि इसने बोला है। और ये दोनों ये सब अपने मन में बोल रहे होते हैं। फेंग युआन कहता है, हाँ ये एक जाल है, लेकिन अगर आप इस मामले को इन्वेस्टिगेट करते हैं और सच्चाई बाहर आती है तो आप इसके साथ डील कैसे करेंगे? लेकिन अगर आप मुझे पनिश नहीं करते हैं तो इन दोनों गार्डों को फंसाया जाएगा, फिर आप कोई भेदभाव नहीं करेंगे, लेकिन फिर लोग आप पर भरोसा कैसे करेंगे? एकेडमी एल्डर कहते हैं, लेकिन अगर मैंने फेंग युआन को पनिश किया तब सभी लोग सोचेंगे कि मैं उन टैलेंट से जलता हूँ जिनका सरनेम गुओ है, जिससे पब्लिक और चारों तरफ से दबाव आएगा। और इस सिचुएशन से निपटने का केवल एक ही तरीका है, और वो ये है कि इस तरह का बर्ताव करना कि जैसे कुछ मैंने देखा ही नहीं, और उन दोनों गार्डों को डिस्कार्ड करके उनका इलाज करवा देना। और एल्डर फेंगयुआन को पनिशमेंट नहीं दे सकते क्योंकि उन्होंने अगर ऐसा किया तो गो क्लैन मेंबर्स इससे नाराज हो जाएंगे, और अगर एल्डर ने फेंगयुआन को पनिशमेंट दी तो इससे ये पता चलेगा कि एल्डर भेदभाव करते हैं और ये एकेडमी एल्डर की स्टेटस पर बहुत खराब असर डालेगा। और इसीलिए फेंगयुआन ने सबसे झूठ बोला कि गार्ड्स ने एंसेस्टर का मजाक उड़ाया है। एकेडमी एल्डर कहते हैं, मुझे ये मानना होगा कि गार्ड्स ने एंसेस्टर का मजाक उड़ाया है, अब सारी चीजें फेंगयुआन की तरफ हैं। फेंगयुआन कहता है, इस तरह से क्लैन मेंबर भी खुश रहेंगे और गार्ड्स की आइडेंटिटी इन्फॉर्मेशन भी बाहर नहीं आएगी और यही मेरे लिए सही फैसला होगा। फिर वो दोनों एक साथ मन में कहते हैं, ये है एक पत्थर से उड़ती हुई दो चिड़ियों को मारना। और यही सोचकर एकेडमी एल्डर बहुत गुस्सा होते हैं और आगे कहते हैं, भले ही ये ऐसा है लेकिन वो बच्चा बहुत गिरा हुआ है, न केवल उसने मेरी डिसरिस्पेक्ट की बल्कि वो मेरे खिलाफ खड़ा भी है। इस बार मैं उसे केवल दबा ही नहीं पाया बल्कि मैंने पब्लिक के सामने अपने फेस को खो दिया। और सबसे जरूरी चीज, फ्यूचर में वो दोनों गार्ड गुस्सा हो जाएंगे जिससे वो सच्चाई को बाहर लाने की कोशिश करेंगे और भेदभाव न करने वाली मेरी इमेज को बनाए रखने के लिए मुझे उन्हें दबाना होगा। और ये सब फेंगयुआन की वजह से हुआ है। ये फीलिंग ऐसा लग रहा है कि उसने मेरे सामने थूका है। न केवल मैं उसे डांट सकता हूँ बल्कि मुझे उसकी प्रशंसा करनी होगी और वो बस अपना मुंह पोंछ लेगा। और अगर कोई बोलेगा कि मेरे मुंह पर थूक है तो मुझे उसे चुप करा देना चाहिए। इससे पहले मैंने जितने भी लोगों को टीच किया है मैंने ऐसा कभी महसूस नहीं किया। ये बहुत ही गुस्सा दिलाने वाला है और ये सब तुम्हारी वजह से है फेंगयुआन। मैं उसे अभी एक जोरदार चाटा मारना चाहता हूँ और उससे कहना चाहता हूँ कि अब तुम्हारी हिम्मत होगी मेरे खिलाफ जाने की। फिर एकेडमी एल्डर उसके कंधे पर हाथ रखते हैं और क्रिंजी सी स्माइल देते हुए उससे कहते हैं, शाबाश, ऐसा ही करते रहो। ये सुनकर फेंगयुआन उन्हें ग्रीट करता है और उनसे कहता है, ये सब तो कुछ भी नहीं है, ये सब तो एकेडमी की वजह से हुआ है जिसने मुझे अच्छे तरीके से सिखाया है। ये सुनकर एकेडमी एल्डर और फनी रिएक्शन देते हैं और फिर से अपने गुस्से वाले चेहरे पर क्रिंजी सी स्माइल लाते हैं। फिर कुछ दिन बाद हमें इनका सीन दिखाया जाता है जहां पर फेंगयुआन के बारे में ही बातें चल रही होती हैं कि फेंगयुआन थर्ड क्लास टैलेंट होने के बाद भी सबसे पहले मिडिल स्टेज में पहुंचा है। इन ओनर कहता है, थर्ड क्लास वाले के लिए फर्स्ट क्लास वाले को सरपास करना ये अजीब बात है। एग्जाम्पल के लिए उसके पास कोई लिकर वर्म या फिर कोई स्पेशल गो होना चाहिए जो उसकी कल्टीवेशन की स्पीड को बढ़ाने में उसकी मदद करता है। लेकिन ये सिर्फ मेरा अनुमान है, एकेडमी वाले सभी को अच्छी एक्सप्लेनेशन देंगे। अगर वो ये भी नहीं जानते हैं कि उनके डिसेबल कैसे मिडिल स्टेज में जा रहे हैं तो ये सबसे बड़ा फेलियर है। फिर हमें एकेडमी एल्डर का सीन दिखाया जाता है जो गार्ड्स को ऑर्डर दे रहे होते हैं और कहते हैं, जाओ मेरे लिए फेंगयुआन को इन्वेस्टिगेट करो, तुम्हें उसके बारे में हर चीज खोद कर निकालनी होगी, साथ ही तुम्हें इसके बारे में उसे पता नहीं चलने देना चाहिए। क्या तुम सभी समझ गए? वो गार्ड कहते हैं, हाँ हम समझ गए, और फिर वो वहाँ से चले जाते हैं। एकेडमी एल्डर कहते हैं, फेंगयुआन फेंगयुआन, मैं देखूंगा कि तुम कौन से राज छिपा रहे हो। फिर हमें पांच दिन बाद एकेडमी का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर सभी बच्चे अपने मिडिल स्टेज में जा चुके होते हैं। एकेडमी एल्डर कहते हैं, आज सब्सिडी देने का दिन है और क्लास के प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट को चुना जाएगा। एक क्लास प्रेसिडेंट होगा और दो वाइस प्रेसिडेंट। फिर academy elder top ranking disciples का नाम बताते हैं जिनमें फर्स्ट प्लेस पर फेंगयुआन होता है, सेकंड में मोबाई, थर्ड पे फेंगजोंग और फोर्थ पे चिनचेंगन। और अब फर्स्ट प्लेस पे आने वाला अपने रिवॉर्ड को ले सकता है। ये सुनकर फेंगयुआन एकेडमी एल्डर के पास जाने लगता है, जिसे देखकर सभी बच्चे आपस में बात करने लगते हैं और कहते हैं, मिडिल स्टेज में सबसे पहले जाने वाला वही है। अब वो क्लास प्रेसिडेंट की पोजीशन भी ले लेगा। इस पर विश्वास करना बहुत मुश्किल है और मुझे लगा कि क्लास प्रेसिडेंट फेंगजोंग होगा। अकेडमी एल्डर हंसते हुए अपने मन में कहते हैं, भले ही तुमने बहुत लूटा है, लेकिन मिडिल स्टेज में जाने के लिए तुमने बहुत सारे स्पिरिचुअल स्टोन का यूज किया होगा और अब तुम्हारे पास बहुत कम स्पिरिचुअल स्टोन बचे होंगे। जब तक तुम्हें स्पिरिचुअल स्टोन की जरूरत है तब तक तुम हमारे क्लैन के कंट्रोल से दूर नहीं हो पाओगे और अगर मैं तुम्हारे सीक्रेट को रिवील नहीं कर सकता तो वो तुम्हें एक दिन खुद बताना होगा। फिर एकेडमी एल्डर उन सभी डिसाइबल से कहते हैं, फेंगयुआन मिडिल स्टेज में जाने वाला सबसे पहला है, इसीलिए उसे रिवॉर्ड के तौर पर तीस स्पिरिचुअल स्टोन दिए गए और एकेडमी रूल्स के अनुसार अब वो अपना दूसरा गु भी चुन सकता है। साथ ही अब मैं ये घोषणा करूंगा कि फेंगयुआन अब हमारी क्लास का प्रेसिडेंट है। डिसाइबल्स कहते हैं, आखिरकार वो प्रेसिडेंट बन ही गया, मैं इसे मानना नहीं चाहता। फेंगजोंग कहता है, मुझे लगा था कि प्रेसिडेंट मैं बनूंगा, लेकिन अब मुझे लगता है कि मुझे ब्रदर को देखते ही उसे रिस्पेक्ट देनी होगी। एकेडमी एल्डर मुस्कुराते हुए कहते हैं कि ये अच्छी बात है कि वो अब प्रेसिडेंट बनेगा, अब कम से कम वो अपनी क्लास से जबरन वसूली तो बंद कर देगा। जब तक वो एकेडमी के सिस्टम को फॉलो करता है तब तक वो वो नहीं कर सकता जो वो करना चाहता है। इसके अलावा वो धीरे धीरे अपने आप को क्लैन में शामिल कर लेगा। फेंगयुआन कमीने बच्चे, तुम्हारे पास इतना एक्सपीरियंस नहीं है कि तुम मेरे खिलाफ जा सको। एकेडमी एल्डर सभी से कहते हैं, अब मैं क्लास के वाइस प्रेसिडेंट की घोषणा करूंगा। तभी फेंगयुआन मुस्कुराते हुए कहता है, रुकिए एल्डर, अभी भी मुझे बहुत कुछ सीखना है, इसीलिए क्लास प्रेसिडेंट की पोजीशन को संभालना मेरे लिए बहुत मुश्किल है। ऐसी ये इंपॉर्टेंट पोजीशन सिर्फ टैलेंटेड लोगों के पास ही होनी चाहिए। ये सुनकर सभी हैरान हो जाते हैं। एकेडमी एल्डर उससे कहते हैं, तो तुम कह रहे हो कि तुम क्लास प्रेसिडेंट नहीं बनना चाहते हो? तुम क्लास प्रेसिडेंट नहीं बनते हो तो तुम्हें सबसिटी के स्पिरिचुअल स्टोन नहीं दिए जाएंगे। क्या तुम यकीन से कह सकते हो कि तुम इस पोजीशन को नहीं लेना चाहते? फेंगयुआन कहता है, क्या ऐसा कोई रूल है जो कहता है कि फर्स्ट प्लेस आने वाले को ही प्रेसिडेंट बनना चाहिए? क्या ऐसा नहीं हो सकता कि मैं इस पोजीशन के लिए मना नहीं कर सकता? नहीं, ऐसा कोई भी रूल नहीं है। फिर फेंगयुआन मुस्कुराते हुए वहां से जाने लगता है और आगे कहता है, इतना समझने के लिए एकेडमी एल्डर का धन्यवाद। सभी डिसाइबल्स कहते हैं, फेंगयुआन ने तो सच में अपनी पोजीशन को छोड़ दिया, पक्का उसका दिमाग खराब हो चुका होगा। वहीं मोबाई भी बहुत हैरान होता है और कहता है, ये सब क्या चल रहा है? इसका मतलब कि मैं क्लास प्रेसिडेंट हूँ। चेन चेंगन कहता है, उसने अपनी पोजीशन को छोड़ दिया, वो बेवकूफ है। वहीं मोबाई इमेजिन कर रहा होता है कि सभी उसे प्रेसिडेंट की तरह ट्रीट करेंगे। साथ ही वो कहता है, ये बहुत अच्छा है, केवल फेंगयुआन जैसा बेवकूफ ही इस चीज को छोड़ सकता है। और इससे फेंगजोंग भी हैरान हुआ होता है, ब्रदर तुमने वापस से ऐसी अनएक्सपेक्टेड बातें क्यों करी? कहीं ऐसा तो नहीं है कि उसे पोजीशन की कोई परवाह ही नहीं है? तब तो मेरा वाइस प्रेसिडेंट बनने का कोई मतलब नहीं है। फिर क्लास खत्म होती है और सभी बाहर जाने लगते हैं, लेकिन गेट पर फेंगयुआन खड़ा होता है, सभी को लूटने के लिए फिर से खड़ा होता है, जो फेंगजोंग को देखकर उससे कहता है, वही पुराना रूल, एक पर्सन के लिए एक स्पिरिचुअल स्टोन। फेंगजोंग कहता है, ब्रदर लेकिन अब मैं वाइस प्रेसिडेंट हूँ। ये सुनकर फेंगयुआन मुस्कुराता है और उससे कहता है, हाँ अब तो तुम वाइस प्रेसिडेंट बन गए हो और वाइस प्रेसिडेंट को सब सिटी में पांच स्पिरिचुअल स्टोन मिलते हैं, इसका मतलब अब तुम मुझे तीन स्पिरिचुअल स्टोन दोगे। अभी वहाँ पर मोबाई आ जाता है जो चिल्लाते हुए फेंगयुआन से कहता है, फेंगयुआन तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई हमारा रास्ता फिर से रोकने की? अब मैं क्लास का प्रेसिडेंट हूँ, तुम्हें मुझे नॉर्मल डिसाइबल की तरह रिस्पेक्ट देनी चाहिए। लेकिन तभी फेंगयुआन उसके मुंह पे एक जोरदार पंच मारता है, जिससे मोबाई और भी गुस्सा हो जाता है और उससे कहता है, मैं क्लास का प्रेसिडेंट हूँ, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे पंच करने की? लेकिन फेंगयुआन उसकी एक भी नहीं सुनता और उसे पंचिस पे पंचिस दिए जा रहा होता है और साथ ही उससे कहता है, तुम सही कह रहे हो, जो कि अब तुम क्लास प्रेसिडेंट हो, इसलिए चलो थोड़ा सा रूल्स को बदल देते हैं। अब से नॉर्मल डिसेबल के लिए एक स्पिरिचुअल स्टोन, वाइस प्रेसिडेंट के लिए तीन स्पिरिचुअल स्टोन और प्रेसिडेंट के लिए आठ स्पिरिचुअल स्टोन देने होंगे। ये सुनकर वो सभी हैरान हो जाते हैं। फिर हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर दो गार्ड्स आपस में बात कर रहे होते हैं। एक गार्ड दूसरे गार्ड से कहता है, क्या तुमने सुना कि फेंगयुआन ने क्लास प्रेसिडेंट को पीट दिया, हमें क्या करना चाहिए? जिस पर दूसरा डिसेबल कहता है, क्या करना चाहिए? कुछ भी नहीं। जरा एक बार सोचो कि फेंगयुआन किस तरह का पर्सन है और फिर भी तुम उसे प्रोवोक करना चाहते हो। और ये भी सोचो कि उन दोनों गार्ड्स के साथ क्या हुआ था, उन दोनों का अंत अच्छा नहीं हुआ। तुम्हारी कुछ भी ना करने से कुछ भी चेंज नहीं होगा। ये सुनकर वो गार्ड घबरा जाता है और एकेडमी के अंदर फेंगयुआन की बातें ही चल रही होती हैं। एक डिसेबल कहता है, मुझे अब पता चला कि फेंगयुआन क्लास प्रेसिडेंट क्यों नहीं बनना चाहता था, क्योंकि वो हमें लूटना छोड़ नहीं सकता था। जब वो हमें पहले लूटता था तो उसे उनसठ स्पिरिचुअल स्टोन मिलते थे, लेकिन अब वो बढ़कर छाछठ हो चुके हैं। वो बहुत चालाक और जंगली है। इसके अलावा अब मुझे ऐसा लगता है कि हमारे क्लास के प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट भी कुछ खास नहीं है, उन्हें भी लूटा जा रहा है। उनके पास सिर्फ दो स्पिरिचुअल स्टोन बचे हैं। और दूसरी तरफ एकेडमी एल्डर भी इससे बहुत गुस्सा होते हैं कि फेंगयुआन ने क्लास प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट को भी लूटा है। वो चिल्लाते हुए कहते हैं, फेंगयुआन अब ये तुम्हारा बहुत ज्यादा हो रहा है, तुम क्या चाहते हो? उसने सच में क्लास प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट से इतने सारे स्पिरिचुअल स्टोन लूटे हैं, फिर उनमें और नॉर्मल डिसाइबल में अंतर क्या रह जाएगा और हमारी एकेडमी द्वारा सब्सिडी देने का क्या मतलब रह जाएगा? एकेडमी एल्डर कहते हैं, फेंगयुआन का क्लास प्रेसिडेंट बनने से इनकार करना ऐसा है कि हमारे क्लैन के सिस्टम को इनकार करना, सीधा बोलूं तो ये क्लैन से गद्दारी है। इसके अलावा जबरन वसूली की वजह से क्लास प्रेसिडेंट और प्रेसिडेंट का इन्फ्लुएंस भी कम हो जाएगा। समय के साथ डिसाइबल्स इन दो पोजीशन की रिस्पेक्ट को खो देंगे। फेंगयुआन की हरकतें छोटी लग सकती हैं, लेकिन उसके पीछे का मतलब बहुत भारी है। वो बेसिकली अकेले ही पूरे क्लैन के सिस्टम को चैलेंज कर रहा है। हमारी एकेडमी क्लैन के लिए नई आशाओं का पालन पोषण करने की कोशिश कर रही है, न कि देशद्रोहियों की। वहीं पर एक गार्ड होता है जो एकेडमी एल्डर से कहता है, तो हमें क्या करना चाहिए, क्या हमें कोई कार्रवाई करनी चाहिए? जिस पर एकेडमी एल्डर कहते हैं, कोई जरूरत नहीं है, मैं इस मामले से खुद से निपटूंगा, वरना मुझे जवाब देने के लिए एकेडमी एल्डर पहले पर्सन होंगे। और फिर ची फैमिली और मो फैमिली भी तो है। क्या तुम जानते हो कि ये सब क्यों होगा? क्योंकि वो अपने सक्सेसर को तेज और जीनियस बनाने के लिए फेंगयुआन का यूज करना चाहते थे और ये सच में उनकी मदद कर रहा है। लेकिन फेंगयुआन ही सबसे पहले विद्रोह के संकेत दिखा रहा है और अगर हम इसे कंटिन्यू रखते हैं तो वो हमारे लिए एक असली खतरा बन जाएगा। फिर एकेडमी एल्डर अपने मन में कहते हैं, इस मामले की जड़ फिर से फेंगयुआन के सीक्रेट पे आके रुक जाती है। मिडिल स्टेज में ब्रेक थ्रू करने के लिए इस दुनिया में उसने किस पर भरोसा किया? फिर एकेडमी एल्डर पिछले कुछ दिनों में क्या क्या हुआ ये सारी चीजें उस गार्ड से बताने के लिए कहते हैं। वो गार्ड कहता है, हमारी इन्वेस्टिगेशन से हमें ये पता चला कि फेंगयुआन के फादर और मदर दोनों ही गु मास्टर थे। उनकी बैकग्राउंड के बारे में हमें ज्यादा कुछ क्लियर नहीं हुआ और साथ ही उन दोनों की डेथ हो चुकी है, जिसके बाद वो दोनों अपने चाचा चाची के साथ रहने लगे, लेकिन वो अच्छे ढंग से नहीं रह पा रहे थे। एकेडमी में आने के बाद वो एकेडमी डोम में रहने लगा उसने शुरुआत में अपनी इंटेलिजेंस को दिखाया और सभी उसे जीनियस मानते थे। वो हमारे क्लैन का एक फ्यूचर था, लेकिन जब उसने अवेकिंग सेरेमनी में अपने थर्ड क्लास टैलेंट को दिखाया तो क्लैन हेड उससे बहुत ज्यादा डिसअपॉइंट हो गए। उसकी लाइफ बहुत सिंपल है, वो बेसिकली तीन जगह पर जाता है। सुबह वो क्लास के लिए एकेडमी में आता है और रात को सोने के लिए डोम में जाता है। इसके अलावा वो हर रात अपने गू की कल्टीवेशन करता है और कड़ी मेहनत करके अपने प्राइमल स्पेस को नरिश करता है। कभी कभी वो हमारे क्लैन के इन में कुछ खाना और वाइन खरीदने के लिए जाता है। वो वाइन का बहुत शौकीन है, खासकर ग्रीन बैम्बू वाइन का। उसने उस वाइन के दस जग इनमें जमा करा रखे हैं। साथ ही मैंने सुना है कि जब उसने अपने थर्ड क्लास टैलेंट को दिखाया तभी से वो वाइन पर डिपेंड हो गया और तब से उसने वाइन को नहीं छोड़ा। ये सुनकर एकेडमी एल्डर कहते हैं तो उसके पेरेंट्स की जल्द ही डेथ हो गई और उसके अंकल आंटी ज्यादा कुछ खास नहीं है। इसमें कोई हैरानी की बात नहीं है कि फेंगयुआन क्लैन की रिस्पेक्ट क्यों नहीं करता। गार्ड आगे कहता है क्लैन हेड ने उसे आसमान में चढ़ा रखा था और बाद में उन्होंने ही इसे जमीन पर गिरा दिया, इसीलिए वो इतना जंगली और अपने कंट्रोल में नहीं है और साथ ही वो इतना कोल्ड और सबसे अलग है। एकेडमी एल्डर कहते हैं हमें ये याद रह गया कि वो थर्ड क्लास टैलेंट कचरा है, लेकिन हम ये भूल गए कि वो हमारे क्लैन का एक जीनियस था, वो हमारे क्लैन का फ्यूचर था। वो इतनी सिंपल लाइफ जीता था और अपने कल्टीवेशन को बढ़ाने के लिए कड़ी मेहनत करता था ताकि वो अपने आप को क्लैन के लिए प्रूफ कर सके। इसलिए जब मैंने उसे दबाने की कोशिश की तो उसने जोरदार जवाब दिया और ऐसा करने के लिए मैं उसके रीजन को समझता हूँ। अगर मैं उसकी जगह पर होता तो मैं भी यही करता, लेकिन अब उसने अपनी लाइन को क्रॉस कर दिया है। मेरी पोजीशन अब उसे माफ नहीं करने देगी। फिर एकेडमी एल्डर उस गार्ड से कहते हैं भले ही ये रिपोर्ट अच्छी हो लेकिन उसके सीक्रेट पर कोई प्रोग्रेस नहीं हुई है। इतने दिन हो गए हैं लेकिन अभी तक तुम लोगों ने कुछ भी नहीं खोजा है। ये सुनकर वो गार्ड घबरा जाता है और कहता है मास्टर प्लीज अपना गुस्सा शांत करें। तभी पीछे से एक और गार्ड आता है जो एकेडमी एल्डर से कहता है क्लैन हेड ने आदेश दिया है कि एकेडमी एल्डर को फैमिली पवेलियन में बुलाया जाए, कुछ चर्चा करने के लिए है। एकेडमी एल्डर पूछते हैं क्या बात है, जिस पर गार्ड बताता है कि रैंक फोर के गु मास्टर जियाफू आए हैं, उनका छोटा भाई जिनसन लापता है। जिसे सुनकर एकेडमी एल्डर हैरान हो जाते हैं और उस गार्ड के साथ जाने लगते हैं। साथ ही वो अपने मन में कहते हैं इस दुनिया में जिंदा रहना बहुत मुश्किल है, गु मास्टर का गायब हो जाना ये बहुत आम बात है। आमतौर पर ये बोलना कि कोई गायब हो चुका है तो ये उसकी मौत का संकेत दिखाता है, लेकिन यहाँ पर उसे कोई नहीं मार सकता। जिनसन यहाँ नहीं मर सकता और खास करके हमारी गो क्लैन में तो बिल्कुल भी नहीं। उसकी पहचान खास है और उसका भाई रैंक फोर का गु मास्टर है और हमारे क्लैन के पूरे गो विलेज में सिर्फ क्लैन हेड ही रैंक फोर के गु मास्टर हैं और उनके फादर जिया फैमिली के हेड रैंक फाइव के गु मास्टर हैं। उनकी फैमिली उनके लीडरशिप में पूरे एक माउंटेन को तबाह कर सकती है, जबकि हमारा गो क्लैन एक आधे विलेज पर ही कब्जा कर सकता है। अगर वॉर छिड़ती है तो हमारे गो क्लैन का ही नुकसान होगा, लेकिन सबसे जरूरी चीज ये है कि अगर अफवाहें उड़ती हैं तो इससे हमारी गो क्लैन की रेपुटेशन का नुकसान होगा। एक बार अगर गो क्लैन की रेपुटेशन धूल में मिल गई तो हमारा बिजनेस गिर जाएगा और हमारे क्लैन को भारी नुकसान उठाना पड़ेगा। फिर हमें फैमिली पवेलियन का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर सभी बातें कर रहे होते हैं कि ये एक सीरियस मैटर है, अगर हमने इसे अच्छे से हैंडल नहीं किया तो ये एक डिजास्टर बन जाएगा। तभी वहाँ पर एकेडमी एल्डर आ जाते हैं जिन्हें देखकर सब उन्हें घूरने लगते हैं।
फिर एकेडमी एल्डर क्लैन हेड को ग्रीट करते हैं। क्लैन हेड कहते हैं, इसके बारे में भूल जाओ, अब मैं आगे कुछ भी नहीं कहने जा रहा। क्लैन की एकेडमी हमेशा आपकी देखरेख में रहती है, तो मैं आपसे पूछता हूँ कि गो फेंगयुआन कहाँ है? फेंगयुआन का नाम सुन के एकेडमी एल्डर घबरा जाते हैं और कहते हैं, ये मैटर उस बच्चे से रिलेटेड कैसे है? फिर वो क्लैन हेड से कहते हैं, वो अभी के लिए अपने डोम में कल्टीवेशन कर रहा होगा। क्लैन हेड एकेडमी एल्डर को बताते हैं कि जियाफू को लगता है कि उसके छोटे भाई के लापता होने का फेंगयुआन से कुछ लेना देना है, फेंगयुआन को यहाँ पर तुरंत लेके आओ। फिर क्लैन हेड जियाफू से कहते हैं, ब्रदर जिया, फेंगयुआन को लाया जा रहा है, आप आराम से बैठ जाइए। जियाफू क्लैन हेड से कहते हैं, मैं गो क्लैन से माफी मांगता हूँ, लेकिन वाकई में ही मुझे इस बारे में बहुत चिंता है। मुझे अपने छोटे भाई को देखे हुए कई दिन बीत चुके हैं और मैं कुछ भी बुरा होने से डरता हूँ, इसलिए मैं इंतजार नहीं कर सकता। साथ ही वो अपने मन में कहते हैं, मैं बहुत लापरवाह हो गया था, फादर के मन में क्या चल रहा था मुझे ये पहले ही सोच लेना चाहिए था। मेरे पेशेंस और दिल का टेस्ट लेने के लिए उन्होंने जिनसेन जैसा बोझ मेरी व्यवस्था में भेज दिया, और अब जब मैं बैठने के लिए तैयार नहीं हूँ तो मुझे मुजरिम को ढूंढना होगा। और ये गो क्लैन के लिए दबाव की फीलिंग भी दिखाता है। फ्यूचर में जब मैं जिया क्लैन में वापस जाऊंगा तो मैं अपनी रिपोर्ट दे दूंगा। तभी एकेडमी एल्डर फेंगयुआन को लेकर आ जाते हैं। फेंगयुआन कहता है, मैं लॉर्ड जियाफू और क्लैन हेड को ग्रीटिंग देता हूँ। साथ ही वो वहाँ पर खड़े सभी लोगों को भी ग्रीट करता है। और साथ ही वहाँ पर वही लड़की होती है जो उस गैम्बलिंग शॉप पर काम कर रही थी, जिससे जियाफू पूछते हैं, क्या ये वही है? जिस पर वो लड़की कहती है, हाँ ये वही है, मैं गलत नहीं हो सकती। लॉर्ड जियाफू क्लैन हेड से कहते हैं, ब्रदर गो, क्या तुम देख रहे हो? ये सुनकर क्लैन हेड अपना माथा पकड़ लेते हैं और अपने मन में कहते हैं, तुमने अपने छोटे भाई को खो दिया और अब तुम उसका दोष हम पर मरना चाहते हो। क्या तुमको लगता है कि हमारे गो क्लैन को धमकाना इतना आसान है? क्लैन हेड उस लड़की से कहते हैं, ध्यान से देखो क्योंकि उसका एक जुड़वा भाई भी है, क्या तुम्हें पक्का यकीन है कि ये वही है? ये सुनकर वो लड़की कंफ्यूज हो जाती है, जिसे देखकर लॉर्ड जियाफू कहते हैं, ब्रदर गो, मैंने हमेशा से गो क्लैन को रिस्पेक्ट दी है, खास करके फर्स्ट और फोर्थ जनरेशन के हेड को। मुझे पता है कि ब्रदर गो अपने रूल्स के हिसाब से फैसला करेंगे और साथ ही उसमें कोई भी भेदभाव नहीं करेंगे। ब्रदर गो प्लीज आप फेंगयुआन से पूछताछ करें। क्लैन हेड कहते हैं, ब्रदर जियाफू आप निश्चिंत रहें। साथ ही वो अपने मन में कहते हैं, ये अच्छा है, अगर फेंगयुआन ही है जिसने ऐसा किया है तो मैं सबसे खराब सिचुएशन में उसे एक्सपेल कर दूंगा। आखिरकार ये सिर्फ थर्ड क्लास टैलेंट है और अगर ये सब फेंगजोंग ने किया है तो भी मुझे ये सारा ब्लेम फेंगयुआन के ऊपर डालना होगा। आखिरकार फेंगजोंग हमारे क्लैन का फ्यूचर है। फ्यूचर में बाई फैमिली की बाई निमिंग से निपटने के लिए मुझे उस पर भरोसा करना चाहिए। फिर क्लैन हेड फेंगयुआन से कहते हैं, फेंगयुआन घबराओ नहीं और मुझे ये बताओ, क्या तुमने जिया जेंसन के बारे में खबर सुनी है? फेंगयुआन कहता है, जिया जेंसन कौन है? ये सुनकर वहीं वो लड़की चिल्लाना शुरू कर देती है और कहती है, तुम झूठ बोल रहे हो, ये वही है जिसने हमारे डेन से छह गोल्डन पर्पल स्टोन लिए थे और जब उसने पांचवे वाले को खोला तो उसमें इसे मडिस्टिक टोडा मिला था। बाद में यंग मास्टर जिनसन ने उससे मडिस्टिक टोडा को 500 स्पिरिचुअल स्टोन में खरीद लिया और मैं ही सिर्फ वहाँ पर नहीं थी, और भी गु मास्टर वहाँ पर थे जिन्होंने इसे देखा है। फेंगयुआन अपना नाटक शुरू कर देता है और सभी से कहता है, ओह मुझे याद आया, अगर वो जिया जिनसन था तो मैं इससे पहले मिल चुका हूँ, लेकिन मैंने उसे सिर्फ एक बार गैम्बलिंग डेन के अंदर देखा था और फिर उसके बाद कभी नहीं। लेकिन वहाँ पर वो वाइन शॉप वाला भी होता है जो कहता है, ये फिर से झूठ बोल रहा है, मुझे बीच में बोलने के लिए माफ करना, लेकिन मैं एक वाइन शॉप चलाता हूँ। उस रात जब मैं वाइन शॉप पर काम कर रहा था तो मैंने क्लियरली देखा जिया जेंसन इनके साथ बैठे हुए हैं और इनके बीच काफी लंबे समय तक बातें चली। फेंगयुआन शॉप ओनर को देखकर घबरा जाता है और उससे कहता है, वाइन शॉप पर इतने सारे लोग थे, तुमने हमें इतनी क्लियरली कैसे देख लिया? तुम गलत भी हो सकते हो। ये सुनकर वो शॉप ओनर मुस्कुराता है और कहता है, मैं गलत नहीं हो सकता। पता है क्यों? क्योंकि आपके पास एक लिकर वॉर्म था। लिकर वॉर्म का नाम सुन के वो सभी हैरान हो जाते हैं। शॉप ओनर आगे कहता है, क्या तुम्हें याद है कि तुम उस दिन मेरी शॉप के सामने से गुजर रहे थे? आपने मुझे ऑर्डर दिया कि एक रोस्टेड मंकी वाइन का कप ला के दो। आपने उसमें से सिर्फ थोड़ा सा पिया और उसके बाद आपने पूरी वाइन को अपने लिकर वॉर्म को पिला दिया। क्या ये सब तुमको याद है? ये सुनकर फेंगयुआन डरने का नाटक करता है, लेकिन मन ही मन मुस्कुराते हुए कहता है, बहुत अच्छे, यही मैं सुनना चाहता था। तभी एकेडमी एल्डर उससे पूछते हैं, फेंगयुआन तुम्हें लिकर वॉर्म कहाँ से मिला? तुम जानते हो कि तुम कितनी बड़ी मुसीबत में हो? तुम और क्या क्या जानते हो? जल्दी करो और बताओ। लेकिन फेंगयुआन शांति से खड़ा होता है। एकेडमी एल्डर कहते हैं, क्या हुआ, बोलो, क्या ये लिकर वॉर्म जिनसन का है? फेंगयुआन जोर से चिल्लाता है और कहता है, ये लिकर वॉर्म उसका कैसे हो सकता है? मैंने गैम्बलिंग डेन में उस लिकर वॉर्म को एक पत्थर से निकाला था। तभी हैरान होते हैं कि फेंगयुआन ने एक पत्थर को खोला। फेंगयुआन आगे बताता है, अब सिचुएशन इस तरह की हो गई है कि मैं अपने सीक्रेट को छिपा नहीं सकता। मैंने उस समय छह पर्पल गोल्डन स्टोन खरीदे थे। मेरे पास ज्यादा स्पिरिचुअल एनर्जी नहीं थी, इसीलिए मैं उनमें से सिर्फ पांच को खोल सका। जब मैं घर वापस आया तो मुझे उस आखिरी वाले को खोलना पड़ा और तब मुझे पता चला कि उसके अंदर एक लिकर वॉर्म है। मैं ओवर एक्साइटेड हो गया था, इसीलिए मैंने उसे तुरंत रिफाइन कर लिया। ये सुनकर एकेडमी एल्डर हैरान हो जाते हैं और उससे कहते हैं, एक सेकेंड रुको, तुमने अभी अभी क्या कहा? तुम्हें एक पर्पल गोल्डन स्टोन में मडिस्टिक टोडा मिला और दूसरा खोलने पर तुम्हें एक लिकर वॉर्म मिला। फेंगयुआन उस लड़की की तरफ पॉइंट करता है और एकेडमी एल्डर से कहता है, ये लड़की वहीं पर थी, इसने सब कुछ अपनी आंखों से देखा है, यही मेरी विटनेस है। फेंगयुआन उस लड़की से कहता है, तुम्हें सच बोलना चाहिए, जो भी हुआ चलो बता दो सबको। वो लड़की घबरा जाती है और सभी से कहती है, हाँ ये सच है। फेंगयुआन ने छह पर्पल गोल्डन स्टोन को खरीदा, जिसमें से पांचवे में उसे एक मडिस्टिक टोडा मिला। छठे वाले को वो अपने साथ ले गया, लेकिन मुझे नहीं पता कि उसके अंदर क्या निकला। फेंगयुआन आगे कहता है, जब मैंने उस लिकर वॉर्म को रिफाइन कर लिया तो मैं उसे खिलाने के लिए वाइन शॉप पर गया। फिर जब मैं रात को बाहर निकला तो अचानक से मुझे जिया जिनसन दिखा, जिसने हमारे क्लैन मेंबर को एक नकली गू बेच दिया था। सौभाग्य से वहां पर लॉर्ड जियाफू आ गए, जिन्होंने उस झगड़े को सुलझाया। फिर मैं वापस से उसी वाइन शॉप पर गया जहां पर मुझे जिया जिनसन मिल गया। मुझे अभी अभी एक लिकर वॉर्म मिला था, इसीलिए मैं बहुत खुश था। मैं उससे पूछना चाहता था कि ये लिकर वॉर्म कितना वर्थ it है, लेकिन उसने ये बताने के बजाय वो मुझे मजबूर करने लगा कि मैं अपना लिकर वॉर्म बेच दूं। मैं सिर्फ ये जानना चाहता था कि ये क्या कर सकता है, इसीलिए मैं उसे बेचना नहीं चाहता था। और अगर मुझे उसे बेचना है तो मैं तब तक इंतजार करूंगा जब तक मैं रैंक टू का गुमास्टर नहीं बन जाता, इसीलिए मैं वहां से चला गया। तभी जियाफू कहते हैं, क्या मेरे छोटे भाई ने तुम्हारा पीछा नहीं किया? फेंगयुआन कहता है, उसने मेरा पीछा ही नहीं किया, बल्कि वो मुझे स्पिरिचुअल स्टोन भी दे रहा था, लेकिन मैं इसे बेचने के बारे में नहीं सोच रहा था। और फिर उसने हमारी गो क्लैन को कोसना शुरू कर दिया और मुझे फ्यूचर में सावधान रहने के लिए कहा। वो गाली देने के बाद वहां से चला गया और फिर उसके बाद मैंने उसे कभी नहीं देखा। जियाफू कहते हैं, ये तो बिल्कुल वैसा ही सुनाई दे रहा है जैसा मेरा छोटा भाई कर सकता है। अगर उसने कहा होता कि जिया जिनसेन ने उसका पीछा नहीं किया है तो ये झूठ बोल रहा होता। अब तो मेरी इन्वेस्टिगेशन भी यहीं पर समाप्त हुई। क्या वाकई में बाद में वो फेंगयुआन को ढूंढने के लिए नहीं गया?
नहीं, शायद वो फेंगयुआन को ढूंढने के लिए वापस गया था और उन दोनों में कोई भी समझौता नहीं हुआ, इसलिए फेंगयुआन ने उसे मार डाला। हाँ, ये हो सकता है। फिर वो जोर से चिल्लाते हैं और फेंगयुआन से कहते हैं, बोलो क्या तुमने जिया जेंसन को मार डाला? फेंगयुआन भी आगे से जोर से चिल्लाता है और कहता है, नहीं, मैंने उसे नहीं मारा। जियाफू कहते हैं, अगर तुमने उसे नहीं मारा है तो तुम ये साबित करो। फेंगयुआन कहता है, आपने कहा कि मैंने उसे मारा है तो आपका सबूत कहाँ है? और उन दोनों की बहसबाजी को क्लैन हेड भी देख रहे होते हैं। साथ ही वो अपने मन में कहते हैं, इस जियाफू की हिम्मत कैसे हुई कि ये हमारे किंग माओ माउंटेन में रहकर हमारे क्लैन मेंबर्स को धमका रहा है। ये क्लियरली दिखाई दे रहा है कि वो हमारे क्लैन को कुछ भी नहीं समझता और ये हमारे हायर रैंकिंग गो मेंबर्स के सामने ही हमारे क्लैन मेंबर से पूछताछ कर रहा है। अगर ये रूमर्स उड़ते हैं तो मेरी क्या ही प्राइड रह जाएगी। फिर वो जियाफू से कहते हैं, ब्रदर जियाफू, ऐसा नहीं है कि मैं चिंता नहीं कर रहा, लेकिन जिनसन को लापता हुए कई दिन बीत चुके हैं। मुझे डर है कि आशाएं भी धूल में मिल गई हैं, लेकिन इस अपराध को करने वाला अपराधी अपने पीछे कोई ना कोई सुराग छोड़कर जरूर गया होगा। मुझे ये हैरानी है कि ब्रदर जियाफू को उनकी इन्वेस्टिगेशन में अभी तक कुछ भी नहीं मिला। जियाफू कहते हैं, ब्रदर मैं जानता हूँ कि तुम क्या कहना चाहते हो, लेकिन उस अपराधी ने अगर अपने पीछे कोई सुराग छोड़ा होता तो मैं यहाँ पर क्या करने के लिए आता। मुझे लगता है जो भी अपराधी है उसके पास बहुत एक्सपीरियंस है, उनका तरीका बेहद ही शातिर है और उन्होंने अपने पीछे कोई भी सुराग नहीं छोड़ा है। और जिस दिन हम यहाँ से गए उस दिन काफी बारिश हो रही थी, बारिश ने सारे खून के दागों को मिटा दिया होगा। क्लैन एल्डर जियाफू से कहते हैं, मैंने सुना है कि आपकी जिया फैमिली के पास अंडरवर्ल्ड बटरफ्लाई पाथ गु है जो सोल की स्मेल से लोगों का पता लगा सकती है। जियाफू क्लैन हेड से कहते हैं, मैंने इस तरीके को पहले ही आजमा लिया है, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ा और अगर किसी का गु मर जाता है तो उससे उसकी सोल की स्मेल भी डिसअपियर हो जाती है। इसका मतलब साफ है कि अपराधी ने मेरे भाई के सारी गु को मार डाला है। ये सुनकर क्लैन हेड कहते हैं, ये बड़ी अजीब बात है, पहले उसने तुम्हारे भाई की किसी भी गु ऑर्म को नहीं लिया, दूसरी बात उसके सारे स्पिरिचुअल स्टोन भी यही है, तुम्हारे भाई को मारने का उस अपराधी का मकसद क्या था? ये सुनकर फेंग युआन कहता है, सही कहा, वो क्यों मारना चाहता था, आखिर उसका मकसद क्या था? जिया जेंसन मर गया है या फिर जिंदा, ये दिखाने के पीछे भी उसका कोई मकसद होगा। क्या ये मकसद प्यार का हो सकता है? अब जब मैं इसके बारे में बात कर ही रहा हूँ तो मुझे अचानक से याद आया है, मैंने बहुत समय पहले सुना था कि जिया फैमिली अपनी इनहेरिटेंस का बंटवारा करना चाहती है, लेकिन अब जब आपका एक भाई मर चुका है तो आपकी फैमिली की इनहेरिटेंस का एक बड़ा हिस्सा बच चुका है, तो अब इसका मतलब ये है कि एक हिस्सा नहीं लगाया जाएगा। तो क्या ऐसा हो सकता है कि आप ही ने जिया जेंसन को मार डाला हो? ये सुनकर सभी हैरान हो जाते हैं। एकेडमी एल्डर चिल्लाते हुए फेंग युआन से कहते हैं, अपना मुंह बंद रखो, बेवजह के आरोप लगाकर लॉर्ड जियाफू को बदनाम मत करो। फिर वो लॉर्ड जियाफू से माफी मांगते हैं और उनसे कहते हैं, लॉर्ड जियाफू वो अभी भी बहुत यंग है और वो इससे ज्यादा कुछ भी नहीं जानता है, प्लीज आप गुस्सा ना करें। लेकिन वहीं फेंग युआन खड़ा होकर बस मुस्कुराए जा रहा होता है। दूसरी तरफ क्लैन हेड अपने मन में कहते हैं, जियाफू उसे नहीं मारेगा क्योंकि उसे इनाम से ज्यादा नुकसान होगा। लेकिन तभी उन्हें समझ आ जाता है कि जियाफू ऐसा खुद नहीं कर सकता, लेकिन वो दूसरों से ऐसा करवा सकता है। यही सोचकर वो सभी से कहते हैं, ये जिया फैमिली का अंदर का मामला हो सकता है, जिसे सुनकर जियाफू घबरा जाते हैं। वहीं फेंग युआन कहता है, आखिरकार आपने इसके बारे में तो सोचा। क्लैन हेड की बात सुनकर सभी सोच में पड़ जाते हैं और कहते हैं, मैंने सुना है कि जिया फैमिली अपने इनहेरिटेंस को बांटना चाहती है और अपने क्लैन के लिए नया हेड देना चाहती है, इसीलिए उनके बच्चों के बीच बहुत कॉम्पिटिशन छिड़ गया है, खास करके जियाफू और जिया गाई के बीच। ये दोनों रैंक फोर के गु मास्टर हैं और इनके बीच भयंकर कॉम्पिटिशन है। इसके अलावा जिया जिनसन की हत्या बहुत अजीब तरीके से हुई है और अभी कोई सबूत नहीं है कि फेंगयुआन ने ही जिया जिनसन को मारा है और सिर्फ लिकर वॉर्म के लिए जिया जिनसन को मारना ये थोड़ा अजीब साउंड करता है, लेकिन अगर इस तरह की एक्टिंग जिया गाई करता तो कुछ समझ भी आता, लेकिन ये तो लॉर्ड जियाफू हैं। वहीं जियाफू घबराए खड़े होते हैं और मन ही मन कहते हैं, फादर ने मेरा टेस्ट लेने के लिए मुझे जिया जिनसन के साथ कारवां में शामिल कर दिया और अगर जिया जिनसन को कुछ भी होता है तो इससे मैं बहुत बड़ी मुसीबत में पड़ जाऊंगा और इससे सिर्फ एक ही शख्स को फायदा होगा, जिया गाई। यही सोचकर वो और गुस्से में आ जाते हैं और आगे कहते हैं, ऊपर से जिस कल्प्रिट ने उसे मारा है उसने बहुत अच्छा मेथड इस्तेमाल किया है और इसी वजह से मुझे लगता है कि जो भी कल्प्रिट है वो बहुत एक्सपीरियंस वाला है। और साथ ही उन्हें लगता है कि फेंगयुआन को यहाँ पर बेवजह घसीटा जा रहा है। वो कहते हैं कि फेंगयुआन मासूम है, वो सबसे गलत समय पर जिया जिनसन से टकरा गया, उसकी एज और उसने अभी अभी एकेडमी में जाना शुरू किया है, अगर ये देखें तो वो किसी को कैसे मार सकता है और वो सारे सबूतों को कैसे मिटा सकता है। और वो पहले सिर्फ इसीलिए झूठ बोल रहा था क्योंकि वो अपने लिकर वॉर्म को छुपाना चाहता था। अगर उसके पास इतनी ही एबिलिटीज होती तो वो अपनी लिकर वॉर्म को छुपाता क्यों? ये बहुत ही अनलकी बच्चा है। वहीं फेंगयुआन खड़ा होकर मुस्कुरा रहा होता है क्योंकि उसका प्लान ठीक वैसा ही जा रहा है जैसा उसने सोचा था। सभी वही सोच रहे हैं जो वो चाहता है। साथ ही वो कहता है, वो मेरी जाल में फंस गया, अब तुम एक ही फैक्ट पर पूरी तरीके से विश्वास नहीं कर सकते, अब आप किसी को गाइड नहीं कर सकते कि उन्हें कैसे सोचना है। फेंगयुआन कहता है, पहले अब मुझे अपने शक को दूर करना है और दूसरा मेरे प्लान का सबसे जरूरी हिस्सा है। दूसरी तरफ जियाफू कहते हैं, हालांकि अब मुझे सच्चाई पता है लेकिन मेरे पास कोई सबूत नहीं है। अगर मैं बेवजह के आरोप लगाता हूँ तो फादर को यही लगेगा कि मैं जिया गाई को फंसाने की कोशिश कर रहा हूँ। फेंगयुआन कहता है, लेकिन जिया जेंसन अब लापता हो चुका है और इसका जिम्मेदार सिर्फ जियाफू है। जियाफू के पास जिया गाई के खिलाफ कोई भी सबूत नहीं है, लेकिन अपने फादर को एक्सप्लेन करने के लिए उसे कुछ ना कुछ देना होगा। जियाफू कहते हैं, मुझे बलि का बकरा ढूंढना होगा ताकि मैं अपने फादर को कुछ एक्सप्लेन कर पाऊं। अगर मैं इस सिचुएशन से बाहर निकल सकता हूं तो फ्यूचर में मैं जिया गाई से फाइट बैक कर सकता हूं। बलि का बकरा ठीक मेरी आंखों के सामने खड़ा है और वो चिल्लाते हुए फेंगयुआन से कहते हैं, तुम साबित कैसे करोगे कि तुमने जिया जिनसन को नहीं मारा है? क्या तुम्हारे पास कोई विटनेस है जो ये बता सके कि तुमने क्राइम नहीं किया है? ये सुनकर फेंगयुआन कहता है, आखिरकार वो समय आ ही गया। जियाफू आगे कहते हैं, तुम्हें कुछ कहने की जरूरत नहीं है, मुझे सिर्फ ये बताओ कि तुम्हारे पास कोई विटनेस है या नहीं। अगर तुम्हारे पास कोई भी विटनेस नहीं है तो तुम ही कल्प्रिट हो। ये सुनकर सभी हैरान हो जाते हैं कि फेंगयुआन के ऊपर बेवजह के इल्जाम लगाए जा रहे हैं। एकेडमी एल्डर कहते हैं, जियाफू हमारे फेंगयुआन को बलि का बकरा बना रहे हैं। फेंगयुआन अपने मन में कहता है, क्या विटनेस? हाँ एक है, मैंने इसकी तैयारी बहुत पहले ही कर ली थी। जियाफू चिल्लाते हुए कहते हैं, क्या तुम्हारे पास कोई विटनेस है?
जिस पर फेंगयुआन घबराते हुए कहता है, नहीं, मेरे पास कोई विटनेस नहीं है। ये सुनकर जियाफू जोर जोर से हंसने लगते हैं और कहते हैं, तो तुम ही हो जिसने जिया जिनसन को मारा है। लेकिन तभी फेंगयुआन को डिफेंड करने के लिए एकेडमी एल्डर सामने आते हैं और कहते हैं, बेशक उसके पास विटनेस है और उसका विटनेस मैं हूँ। जियाफू गुस्से से एकेडमी एल्डर की तरफ देखते हैं और उससे कहते हैं, क्या तुम्हें पक्का यकीन है? ये सुनकर एकेडमी एल्डर थोड़ा सा घबरा जाते हैं और धीरे से क्लैन हेड की तरफ देखते हैं, जिससे क्लैन हेड धीरे से मुस्कुराते हैं, यानी तुम सही कर रहे हो। ये देखकर एकेडमी एल्डर का कॉन्फिडेंस वापस आ जाता है और वो चिल्लाते हुए कहते हैं, हाँ सही कहा आपने, मैं ही उसका विटनेस हूँ। फिर एकेडमी एल्डर सभी को बताते हैं, युआन जब अचानक से मिडिल स्टेज पर ब्रेक थ्रू कर गया तो मैंने उसके इन्वेस्टिगेशन करने के लिए अपने लोगों को उसके पीछे लगा दिया और मैंने उसकी डेली रूटीन को देखा। उसके पास जिया जिनसन को मारने का कोई टाइम नहीं है। यानी इसका मतलब ये है कि फेंगयुआन ने एकेडमी एल्डर को भी अपने तरीके से यूज किया है। फेंगयुआन कहता है, हाँ यही बात है, हाँ यही बात है, मैंने तुम्हें कुछ दिन पहले अपने शतरंज के प्यादे में तब्दील कर लिया। सिर्फ मैंने गार्डों को ही नहीं मारा बल्कि मैंने लूटने वाले अमाउंट को भी दो गुना बढ़ा दिया। मैंने ये सब सिर्फ इसीलिए किया ताकि आपका ध्यान मेरी तरफ आ जाए, ताकि आप मेरे सामने खड़े होकर मेरे विटनेस बने, जो कि अब मेरे पास प्रूफ है, इसलिए गो क्लैन मेरे साथ कुछ भी नहीं करेगा। फेंगयुआन कहता है, अब तुम मुझे छू नहीं सकते। जियाफू कहते हैं, फेंगयुआन को प्रोटेक्ट करने के लिए गो क्लैन अपना दिल मजबूत करके सामने आया है। वो फेंगयुआन को इसीलिए प्रोटेक्ट करना चाहते हैं क्योंकि अगर किसी को पता चला कि गो फैमिली के मेंबर ने किसी को मार डाला है तो इससे गो क्लैन को बदनामी झेलनी होगी। न केवल उन्हें लोगों का सामना करना होगा बल्कि कारवां भी ट्रेड करने के लिए वापस नहीं आएगा और ये उनके लिए बहुत बड़ा नुकसान है। लेकिन जियाफू को फेंगयुआन के ऊपर थोड़ा सा शक होता है, जिसे कंफर्म करने के लिए वो अपने फुटप्रिंट गू को निकालते हैं, जिसका यूज करने के बाद वो लोगों के तीस हजार कदम को ट्रैक कर सकते हैं। जियाफू फेंगयुआन से कहते हैं, इसके बारे में क्या ख्याल है, क्या तुम्हारी इतनी हिम्मत है कि मैं इसका यूज तुम्हारे ऊपर करूं? फेंगयुआन मुस्कुराते हुए कहता है, कोई दिक्कत नहीं है, चलो और इसे मेरे ऊपर टेस्ट करो। जिसके बाद वो अपने फुटप्रिंट गू का यूज फेंगयुआन के ऊपर करते हैं, जिसे वो गू तेजी से फेंगयुआन के फुट स्टेप दिखाने लगता है और जियाफू एक सर्वेंट को उन फुट स्टेप को फॉलो करने के लिए कहते हैं। लेकिन फेंगयुआन को इससे कोई भी दिक्कत नहीं होती है, यानी फेंगयुआन को ये सब पहले से ही पता होता है। फिर एक पहर बीत जाता है और वो सभी सर्वेंट वापस आ जाते हैं। साथ ही वो जियाफू को रिपोर्ट करते हुए कहते हैं कि पैरों के निशान फैमिली हेड पवेलियन से डोम तक जाते हैं और वहां से एकेडमी तक जाते हैं, जिसके बाद वो पैरों के निशान वहीं पर चक्कर काटते हैं और वो कभी कभी माउंटेन की इन में भी जाता था और इसके अलावा वो कहीं और नहीं गया। ये सुनकर सभी गो क्लैन मेंबर्स कहते हैं, ये सिर्फ आपकी अपनी फैमिली का मामला है, आपको अब गिव अप कर देना चाहिए। जिसे सुनकर वो सोच में पड़ जाते हैं। साथ ही उनके हाथ में एक बॉक्स होता है। वो सभी से कहते हैं, ये आखिरी टेस्ट है, अगर तुम इस टेस्ट में पास हो जाते हो तो मैं तुम्हें कभी परेशान नहीं करूंगा। और वो उस बॉक्स को खोलते हैं, जिसे देखकर सभी हैरान हो जाते हैं। एकेडमी एल्डर कहते हैं, ये ग्रीन जेट, ये चारों तरफ से व्हाइट लाइट से कवर है, गलत नहीं हो सकता, ये बैम्बू जेंटलमैन है। क्लैन हेड भी इतनी प्रीसियस चीज को देखकर हैरान होते हैं और वो जियाफू से कहते हैं, ब्रदर जिया, ये आपका बैम्बू जेंटलमैन गू रेयर और ऊपर से रैंक फोर का गू है, इसे यहाँ पर क्यों वेस्ट कर रहे हो? जियाफू कहते हैं, जब मैं यंग था तो मैंने इसे एक गैम्बलिंग स्टोन से निकाला था। जैसा कि सभी को पता है, ये ईमानदारी को ही अपना खाना मानता है और ये झूठ को बड़ी आसानी के साथ पकड़ लेता है। केवल हॉनेस्ट जेंटलमैन ही, जिसने पहले कभी झूठ ना बोला हो, वही उस गू को रिफाइन कर सकता है। मैं जानता था कि मैं ऐसा कभी नहीं कर सकता, इसीलिए मैंने इस पत्थर को सिर्फ आधा ही खोला और मैंने अभी की सिचुएशन को देखते हुए इसे वापस से खोला है। अगर ये वापस से फिर नहीं हुआ तो ये मर जाएगा। फिर वो चिल्लाते हुए फेंगजुआन से कहते हैं, फेंगजुआन आज मैं रैंक फोर की गू की गैम्बलिंग कर रहा हूँ, तुम्हें सिर्फ इस पत्थर को खोलना है और बैम्बू जेंटलमैन को अपने प्राइमल स्पेस में रखना है। मैं तुमसे क्वेश्चन पूछूंगा और तुम उसका आंसर दोगे, और अगर इसने अपना रंग बदला तो इसका मतलब ये है कि तुम झूठ बोल रहे हो। तो अब ये तुम्हें कैसा लग रहा है? फेंगजुआन कहता है, कोई भी दिक्कत नहीं है। क्लैन मेंबर्स कहते हैं, तो वो हार नहीं मानेगा, चलो देखते हैं कि इसके बाद क्या होता है। फेंगजुआन कहता है, मैंने नहीं सोचा था कि इसके पास इस तरह का कोई गू होगा, लेकिन मेरे पास चिंक्यू सिकाडा है, ये रैंक फोर का गू कर ही क्या लेगा। और चिंक्यू सिकाडा रैंक सिक्स का गू है जिसकी पावर पूरी तरीके से वापस नहीं आई है। फिर फेंगजुआन जियाफू से कहता है, तो चलो इसका यूज मेरे ऊपर करो। जिसके बाद जियाफू एक एक करके उससे क्वेश्चन पूछने लगते हैं और उससे कहते हैं, तो चलो और बताओ, क्या तुमने मेरे भाई जिया जेंसन को नुकसान पहुंचाया था? फेंगजुआन कहता है, कभी नहीं। जियाफू कहते हैं, क्या तुम्हारे पास मेरे भाई के बारे में कोई भी जानकारी है? फेंगजुआन कहता है, नहीं। जियाफू आगे कहते हैं, क्या तुमने हमसे पहले झूठ बोला था? फेंगजुआन कहता है, नहीं। फिर वो सारे सवाल पूछने के बाद फेंगजुआन से कहते हैं, ठीक है, अब तुम अपने प्राइमरी स्पेस से बैम्बू जेंटलमैन को वापस निकाल सकते हो। जिसे फेंगजुआन उसे बाहर निकालता है, लेकिन उसका थोड़ा भी कलर चेंज नहीं हुआ होता है, जिसे देखकर सभी क्लैन मेंबर्स कहते हैं, देखा मैंने आपसे पहले ही कहा था उसका कलर चेंज नहीं हुआ है। फिर जियाफू क्लैन हेड से कहते हैं, ब्रदर गुओ, अगर मैंने आपको ऑफेंड कर दिया है तो मैं आपका अपराधी हूँ। जिस पर क्लैन हेड कहते हैं, कोई बात नहीं, मैं भी किसी न किसी तरीके से सच्चाई जानना चाहता था, लेकिन ये बैम्बू जेंटलमैन के लिए शर्म की बात है। जियाफू कहते हैं, मैंने इस मामले को इन्वेस्टिगेट करने के लिए पूरी कोशिश की है, लेकिन इतनी दूर आने के बाद भी कोई रिजल्ट नहीं निकला। इस बार मैं जब घर वापस जाऊंगा तो मैं डिवाइन इन्वेस्टिगेटर टाई जूलैन को एम्प्लॉय रखूंगा। हम इस मामले की तह तक जाकर रहेंगे। जिसके बाद वो अपने सभी मेंबर्स के साथ वापस चले जाते हैं। वो क्लैन मेंबर्स कहते हैं, आखिरकार वो चले गए। फिर क्लैन हेड भी सभी को जाने के लिए कहते हैं, लेकिन एकेडमी एल्डर को रोक लेते हैं और उनसे कहते हैं और उनसे कहते हैं एकेडमी एल्डर आप यहीं रुकिए, मुझे आपसे कुछ जरूरी बात करनी है। एकेडमी एल्डर क्लैन हेड से कहते हैं, आप किस मामले में मुझसे बात करना चाहते हैं? जिस पर क्लैन हेड कहते हैं, इतनी भी कोई बड़ी बात नहीं है, मैं तुम्हें एक कहानी सुनाना चाहता हूँ, तो आराम से बैठ जाओ। एकेडमी एल्डर कहते हैं, आपका सबॉर्डिनेट इसे बड़े ध्यान से सुनेगा। फिर क्लैन हेड उस कहानी को सुनाना शुरू करते हैं और ये वही रेंजू की कहानी होती है जो वहीं से कंटिन्यू होती है, जहाँ से रेंजू ने रूल्स और रेगुलेशन को अपने कंट्रोल में कर लिया था। जिसके बाद रूल्स और रेगुलेशन अपना नाम किसी को भी बताने से मना करते हैं ताकि दूसरा कोई उनका यूज न कर पाए, और हर बार उन्हें ऑर्डर देने पर एक नया रूल जुड़ेगा और एक गू को सिर्फ एक ही बार पकड़ा जाएगा। लॉन्ग बीटी गू को तुमने पहले ही पकड़ लिया है। ये सुनकर रेंजू उन्हें ऑर्डर देता है, तो ठीक है, लॉन्ग बीटी गू को छोड़कर इस दुनिया के सारी गू को पकड़ने में मेरी मदद करो। रेंजू का ऑर्डर सुनकर वो दोनों दुनिया के सभी गू को रंजू के सामने कर देते हैं, जिसे देखकर रंजू खुश हो जाता है और जोर जोर से हंसने लगता है। साथ ही वो कहता है, अब मैं बनूंगा इस दुनिया का रूलर। लेकिन तभी वहां से सारे गु चले जाते हैं और वहां पर सिर्फ पांच गु बचते हैं, जिसे देखकर रंजू हैरान हो जाता है। रूल्स और रेगुलेशन उसे बताते हैं कि उसके पास स्ट्रेंथ और विजडम यानी माइंड पावर नहीं है, तो वो सभी गु को अपने कंट्रोल में कैसे ले सकता है और हम सिर्फ गु को पकड़ सकते हैं, तुम्हारा काम है गु पर कंट्रोल करना। फिर वो बचे हुए पांच गु की तरफ देखता है, जिनमें विजडम और स्ट्रेंथ गु भी होता है, जो उन्हें पहले छोड़कर चले गए थे। रंजू स्ट्रेंथ गु से कहता है, अब क्या तुम्हें पछतावा हो रहा है कि तुम मुझे छोड़कर चले गए थे? अगर तुम मेरी अच्छे से सेवा करते हो तो मैं तुम्हें फ्री कर दूंगा। स्ट्रेंथ गु कहता है, ऐसा नहीं था कि मैं तुम्हें छोड़कर जाना चाहता था, लेकिन मैं अपने से पावरफुल की सेवा करता हूँ और तुम पावरफुल नहीं हो, लेकिन हम अभी भी समझौता कर सकते हैं। तुम अपनी लाइफ का आधा साल मुझे देकर मुझ पर कंट्रोल कर सकते हो। रेंजू ये सुनकर घबरा जाता है, लेकिन वो अपनी लाइफ को देने के लिए मान जाता है। फिर वो स्ट्रेंथ पाने के बाद विजडम गु से कहता है, क्या तुम्हें मुझे छोड़ने का पछतावा नहीं हो रहा? अगर तुम मेरे सामने झुकते हो तो मैं तुम्हें फ्री कर दूंगा। विजडम गु कहता है, मैं चाहूँ तो यहाँ से जा सकता हूँ, मैं सिर्फ अपने से स्मार्ट लोगों के कंट्रोल में रहता हूँ और तुम मुझसे ज्यादा स्मार्ट नहीं हो, लेकिन हम अभी भी समझौता कर सकते हैं। तुम अपनी आधी लाइफ को मुझे दे दो और मैं तुम्हारे कंट्रोल में आ जाऊंगा। रेंजू इसके लिए नहीं मानता है और उससे कहता है, मेरे पास अब स्ट्रेंथ है, अगर तुम ये नहीं मानते हो तो तुम ये उम्मीद मत करना कि तुम यहाँ से जाने वाले हो। विजडम गु कहता है, ठीक है, तुम जीत गए और मैं हार गया। अगर तुम उस टेक्निक का नाम बता दोगे जिसका यूज करके तुमने हमें यहाँ बुलाया है तो तुम मुझे कंट्रोल कर सकते हो। रेंजू और एक्साइटेड होकर उन दोनों का नाम उसे बता देता है, जिससे विजडम गु हंसने लगता है और उनसे कहता है, जो कि अब तुमने इन दोनों का मुझे नाम बता दिया है तो मैं यहाँ से जा सकता हूँ, अब तुम मुझे और कैद कर कर नहीं रख सकते। फिर विजडम गु वहाँ से उड़ते हुए चला जाता है। रूल्स और रेगुलेशन कहते हैं, मैंने तुम्हें कहा था कि हमारा नाम किसी को मत बताना। क्लैन एल्डर कहते हैं, रेंजू को समझ आ गया कि उसे बुद्धि का यूज करके धोखा दिया गया है और उसका उसे बहुत दुख हुआ, क्योंकि अब वो जानता था कि वो रूल्स और रेगुलेशन का यूज करके विजडम गु को नहीं पकड़ सकता है। एकेडमी एल्डर कहते हैं, अब मैं समझ गया क्लैन हेड, आप इस कहानी का यूज इस सिचुएशन के लिए कर रहे हैं। आप विजडम गु को फेंगयुआन और रेंजू को क्लैन बता रहे हैं। भले उसने रूल्स और रेगुलेशन का यूज करके विजडम गु को पकड़ लिया हो, लेकिन वो फिर भी हाथ से निकल गया। तो क्या ऐसा है कि आप चाहते हैं कि मैं फेंगयुआन पर दबाव डालना बंद कर दूं और उसे छोड़ दूं, लेकिन उसका बहुत ही ज्यादा होता जा रहा है। एकेडमी एल्डर को देखकर क्लैन हेड मुस्कुराते हैं और उनसे कहते हैं, इतना एक्साइटेड मत हो और वापस से बैठ जाओ, तुम बहुत समझदार हो और तुमने मेरे पॉइंट को बहुत जल्दी समझ लिया। इस सिचुएशन पर तुम्हारी भी अभी बहुत कम पकड़ है, तुम अपने सामने केवल लैंड के छोटे से एक टुकड़े को देख रहे हो। मैं आपको बता दूं कि एकेडमी एक छोटा मैटर है और क्लैन इंपॉर्टेंट है। मुझे पता है कि आप दूसरे डिसाइबल्स के बारे में चिंता कर रहे हैं और वो आखिर में अपने अंदर की फायर को खो देंगे। आप इसी के बारे में चिंता कर रहे हैं। आपको क्या लग रहा है कि क्लैन क्या कर रहा है? सिर्फ नए लोगों को तैयार करने में क्लैन पर भरोसा? हर डिसाइबल के पीछे उनकी फैमिली और उनके फ्रेंड्स हैं, वो इतनी आसानी से टूट नहीं सकते। फेंगयुआन ने हर बार मेरी एक्सपेक्टेशन को सरपास कर दिया है, उसके पास आउटस्टैंडिंग एक्सीलेंस है। उन खुरदुरे जेट को पॉलिश करने के लिए उसका अच्छे तरीके से यूज करो। जेट से उनका मतलब डिसेबल से है और यही उनके बारे में जिम्मेदारी लेना और उनके बारे में सोचना है। एकेडमी एल्डर कहते हैं, लेकिन रिस्पेक्टेड क्लैन एल्डर, ज्यादा बाधाएं भी अच्छी नहीं होती हैं। अगर इनसे जेट कुचल दिए गए तो। फेंगयुआन ने लिकर वॉर्म का यूज करके अपने आप को लाइट की स्पीड से इम्प्रूव किया है, लेकिन मुझे चिंता है कि दूसरे डिसेबल इस सिचुएशन को पलट नहीं सकते। क्लैन हेड कहते हैं इसे रहने दो, ये बहुत छोटी सी बात है, ये मौत ना आने से तो अच्छा ही है। हर साल डिसेबल आते हैं, आप बस इस जनरेशन के साथ काम कीजिए। और मैं उसे एक यानी गो फेंगसोंग को कल रात से मैं उसे खुद सीक्रेटली टीच करूंगा, इसीलिए जो बोलो तुम्हें उस पर ध्यान देना चाहिए। फेंगयुआन एक जीनियस बनने से रुक गया था। एक नॉर्मल आदमी के लिए अपने क्लाइंट को एनिमी समझना ये एक नॉर्मल बात है, लेकिन ये बहुत चाइल्डिश है। जिस तरह से उसने अपने लिकर वॉर्म को छिपाने की कोशिश की उससे आप अंदाजा लगा ही सकते हैं। उसकी तुलना विजडम गु से करना, इसका मतलब हम बहुत ज्यादा सोच रहे हैं। अगर वो मिडिल स्टेज में जाने के बाद चुपचाप से क्लास प्रेसिडेंट की पोस्ट को ले लेता तो यही एक डीप और अच्छा प्लान होता। रेंजू ने विजडम गु को कंट्रोल करने के लिए रूल्स और रेगुलेशन का नाम बता दिया और इसी वजह से वो फेल हो गया। अगर आप उन डिसेबल्स को सिर्फ रूल्स और रेगुलेशन में बांधोगे तो वो पास से भटक जाएंगे। फेंगयुआन सिर्फ थर्ड क्लास टैलेंट है, वो दस साल के बाद भी एक लो लेवल एल्डर बन पाएगा, लेकिन वो अभी भी फेंगजोंग का ब्लड रिलेटेड ब्रदर है। क्या तुम समझ गए? एकेडमी एल्डर कहते हैं क्लैन हेड अब मैं सब कुछ समझ गया हूँ। क्लैंस के रूल खत्म हो गए हैं, लेकिन अगर आप अपनी फैमिली का ध्यान रखना चाहते हैं तो इन्हें वापस लाना होगा। अगर हम उसके रिलेशनशिप का यूज करते हैं तो देर सवेरे ही सही, लेकिन वो हमारे कंट्रोल में आ जाएगा। क्लैन हेड कहते हैं बहुत अच्छा, लेकिन मैं तुम्हें एक और सलाह देना चाहता हूँ। मैं जानता हूँ कि तुम इसे अच्छी तरीके से याद रखोगे। एकेडमी एल्डर कहते हैं क्लैन हेड प्लीज मुझे बताएं। क्लैन हेड कहते हैं समुद्र बहुत सारी नदियों से जुड़ा है और इसके लिए बहुत कैपेसिटी की जरूरत होती है। फिर सीन चेंज होता है और हमें जियाफो का दिखाया जाता है जो अपने लोगों के साथ वापस जा रहे होते हैं। उनमें से एक कहता है मास्टर अगर हम इस तरीके से वापस जाएंगे तो हम एल्डर मास्टर को क्या जवाब देंगे? क्या पहले हमें किसी बलि के बकरे को ढूंढना चाहिए? ये सुनकर जियाफो उन सभी को रेंजू की वही कहानी सुनाते हैं। और मैं बता दूं कि जो भूल गए हूँ ये कहानी बहुत फेमस है एक लेजेंड के तौर पर, तो इसीलिए सभी इसका यूज करते हैं चीजों को समझाने के लिए। जियाफो उन सभी से कहते हैं क्या तुम सभी जानते हो कि रेंजू ने स्ट्रेंथ और विजडम गु के अलावा और कौन से गु पकड़े थे? जियाफो उन सभी को बताते हैं कि रेंजू ने उन दोनों के अलावा तीन और गु पकड़े थे, बिलीफ, सस्पिशियस और एटीट्यूड गु था। रेंजू उन्हें जाने नहीं दे रहा था, इसीलिए उन तीनों ने एक शर्त रखी, अगर रेंजू नेट खोलता है तो वो तीनों अलग अलग दिशा में भागेंगे। रेंजू जिन जिन गु को पकड़ लेगा वो उन गु को कंट्रोल कर सकता है। तो क्या तुम जानते हो कि आखिर में रेंजू ने कौन सा गु पकड़ा? जिस पर वो आदमी कहता है शायद एटीट्यूड गु। जियाफू कहते हैं क्या तुम्हें पता है कि ऐसा क्यों? क्योंकि एटीट्यूड है तो सब कुछ है। फिर जियाफू अपने सारे प्लान को बताना शुरू करते हैं और कहते हैं जब मुझे पता चला कि जिनसेन लापता है तो मैंने तुरंत इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी और मैं विलेज वापस चला आया। वो हम पर अटैक भी कर सकते थे, लेकिन मैंने उस जोखिम को नजरअंदाज किया और सीधा उनका सामना किया और मैं वहाँ पर बैठा भी नहीं। मैंने ये दिखाने के लिए कि मैंने जिनसेन को नहीं मारा है, फेंगयुआन के ऊपर रैंक फोर गु बैम्बू जेंटलमैन का यूज किया। जब मैं घर वापस जाऊंगा डिवाइन इन्वेस्टिगेटर लेंजू को एम्प्लॉय रखूंगा ताकि वो इस केस की इन्वेस्टिगेशन कर सकें। जिया जिनसेन मर चुका है या फिर जिंदा, मैंने ये पता लगाने के लिए वो सब कुछ किया है जो एक बड़े भाई को करना चाहिए और मेरा यही एटीट्यूड सब कुछ दिखाता है। इसके अलावा मैं वो नहीं हूँ जिसने उसे मारा है, इसलिए मैं क्लियर नहीं हूँ। फादर मुझ पर विश्वास करें या ना करें, लेकिन मैंने एक अच्छे भाई होने के नाते अपना रोल अदा कर दिया है और अगर मैंने एक बलि का बकरा ढूंढ भी लिया तो जिया गाई इस सिचुएशन का यूज करके मेरा तख्ता पलट कर देगा। ये सुनकर वो आदमी जियाफू से कहता है, मास्टर क्या आपको लगता है कि इसके पीछे यंग मास्टर जिया गाई हैं? जियाफू कहते हैं, अगर इसके पीछे वो नहीं है तो और कौन हो सकता है। पहले मैंने अपनी रिलेशनशिप को ध्यान में रखा था, इसीलिए मैंने कुछ भी नहीं किया, लेकिन मैंने ये नहीं सोचा था कि वो इतना शातिर होगा, जो कि अब तुम इतना निर्दयी हो तो मुझे इसके लिए दोष मत देना। फिर फेंगयुआन का सीन दिखाया जाता है जो एक क्लिफ पर खड़ा होता है और ऊपर आसमान को देख रहा होता है। साथ ही वो कहता है, आखिरकार जिनसन की मुसीबत खत्म हुई, मेरी इतनी प्लानिंग बेकार नहीं गई और ये सब होने के बाद जिया फैमिली का स्ट्रगल और भी बढ़ेगा और मुझे लगता है कि वो अपनी गु कन्फर्मेशन की तारीख को बढ़ा देंगे। फिर वो डिवाइन इन्वेस्टिगेटर लिंगजुंग की बात करता है, यानी उसकी प्लानिंग में लिंगजुंग भी होता है। फेंगयुआन कहता है, अभी तो लिंगजुंग बाकी है, वो एक राइचियस पाथ कैरेक्टर है, यानी धर्म के रास्ते पर चलने वाला। वो अपने कामों में बिजी होगा, उसे यहाँ पर आने के लिए कम से कम दो तीन साल तो लगेंगे ही, लेकिन तब तक मैं सेकंड रैंक गु मास्टर या फिर थर्ड रैंक गु मास्टर बन जाऊंगा और तब इस लाइफ का सीन दूसरा होगा। फेंगयुआन कहता है, ये मामला मुझे दुनिया की गतिविधियों को सोचने पर मजबूर करता है। बंदरों ने चांद को पकड़ने की कोशिश की, बंदरों का एक ग्रुप मिलकर आखिर में उन्होंने चांद को पानी पर छू लिया, लेकिन पानी कांप उठा और चांद बिखर गया। ये सिर्फ एक तमाशा था और इस दुनिया में सभी वैसे ही हैं। वो चांद की परछाई को देखेंगे और सोचेंगे कि वो असली है, ये नहीं जानते कि कुएं में सिर्फ परछाई थी जो उनकी आंखों में उनके दिल में बस गई। एक चमकता हुआ चांद हमेशा अंधेरे में ही अपनी लाइट को फैलाता है और स्टोन स्प्रिंग की तरह फ्लो करता है। और बहुत सारे चैप्टर्स के बाद फेंगयुआन फिर से एक बार अपनी शायरी को कहता है और वो शायरी मैं तुम सबको सुनाने वाला हूँ। इस लाइफ में मैं एक चांद की तरह बनना चाहता हूँ, मैं पहाड़ों, बादलों और समुद्र से ऊपर उठना चाहता हूँ, मैं एसेंट टाइम्स को फॉलो करना चाहता हूँ, डार्कनेस में चलो और हेवन से ऊपर उठ जाओ। जिसके बाद आधा महीना यानी पंद्रह दिन बीत जाते हैं, जहाँ पर फेंगयुआन एक बार फिर से ब्रेक थ्रू करता है और वो फ्लावर वाइन मॉन्क की इनहेरिटेंस में एंटर कर जाता है। फिर सीन चेंज होता है और एकेडमी का दिखाया जाता है, जहाँ पर सभी अपने दूसरे गु को लेने के लिए आए होते हैं। गार्ड कहता है, आज तुम सभी अपना दूसरा गु चूज करोगे, लेकिन जो कि फेंगयुआन सबसे पहले अपने मिडिल स्टेज में गया है तो वही सबसे पहले आगे बढ़कर अपने दूसरे गु को चुनेगा। और ये सब देखकर वो सभी डिसेबल से जल रहे होते हैं और कहते हैं, ये कौन सा गु चूज करेगा, उसके पास पहले से ही एक लिकर वॉर्म है और वो उसका तीसरा गु होने वाला है, इसका मुंह बहुत बड़ा है जो इतना सारा खा सकता है। फिर रात हो जाती है जहाँ पर क्लैन हेड फेंगजोंग को ट्रेनिंग दे रहे होते हैं और उससे कहते हैं, फेंगजोंग तुमने अपने सेकंड गु के लिए कौन सा गु चूज किया? जिस पर फेंगजोंग कहता है, मैंने फ्रोजन स्किन गु को चूज किया है। क्लैन हेड कहते हैं, इतना भी बुरा नहीं है, तुमने बहुत अच्छा ऑप्शन चूज किया है। फेंगजोंग हंसते हुए कहता है, मैंने इसे रैंडमली चूज किया है। यह सुनकर क्लैन हेड उससे कहते हैं, मैंने बेवजह की तुम्हारी तारीफ नहीं की है, ये मामला छोटा लगता है लेकिन हम इससे किसी की भी नेचर को देख सकते हैं। तुमने ब्रोंज स्किन गु को चूज किया है जो मूनलाइट गु से जुड़कर ऑफेंसिव और डिफेंसिव कोर बन जाता है, जो प्योर नेचर को दिखाता है। इस दुनिया में कठोरता और कोमलता, यिंग और यांग, यही बैलेंस की है। मोबाइल ने yellow camel long horn beetle को चुना है, ये स्टेमिना देता है जिससे फाइट को लगातार लड़ा जा सकता है। ये उसके जिद और एटीट्यूड को दिखाता है। और जहाँ तक चिनचिंगन की बात रही तो उसने ड्रैगन पिल क्रिकेट गु को चूज किया है, जिससे वो अपनी डॉज करने की एबिलिटी को बढ़ा सकता है।
इससे ये पता चलता है कि वो सामने से हमला करना पसंद नहीं करता है। एक मजाकिया पर्सन और ट्रैप्स में अच्छा, लेकिन उसके कैरेक्टर में वीकनेस भी दिखाई देती है। और क्लैन हेड ने फेंगयुआन के बारे में नहीं बताया होता है, लेकिन फेंगजोंग इसके बारे में जानना चाहता था। वो क्लैन हेड से कहता है, रिस्पेक्टेड क्लैन हेड, मेरे भाई ने कौन सा गू चूज किया? ये सुनकर क्लैन हेड एक नजर उसकी तरफ देखते हैं और फिर उसे बताते हैं, तुम्हारे भाई ने लिटिल लाइट गू को चूज किया है, जिसे मून लाइट गू की मदद करने के लिए यूज किया जा सकता है और इससे मून ब्लेड का अटैक स्ट्रॉन्ग हो जाता है। ये उसके एक्टिव और डिस्ट्रक्टिव कैरेक्टर को दिखाता है, जो किसी भी लिमिट के टेस्ट से नहीं डरता। ये सुनकर फेंगजोंग कहता है, हाँ बिग ब्रदर ऐसे ही लगते हैं। उसे इस तरह देखकर क्लैन हेड सोचते हैं कि मैंने उसे चिंचंगन और मोबाई के कैरेक्टर के बारे में बताया, लेकिन उसका ध्यान इस पर नहीं था। इसके बजाय उसने फेंगयुआन के बारे में पूछा। है फेंगयुआन की उसकी लाइफ में बहुत बड़ा ट्रॉमा है, काश इसके पास फेंगयुआन जैसी इंटेलिजेंस होती। जब पॉलिटिक्स को खेलने की बात आती है तो फेंगयुआन का दिमाग सबसे ऊपर होता है और यही सबसे अफसोस की बात है। फिर क्लैन हेड उसे एक गु दिखाते हैं और उससे कहते हैं, इस पर थोड़ा नजर डालो। फेंगजोंग उसे देखकर हैरान हो जाता है और कहता है, ये तो जेड स्किन गु है। क्लैन हेड उससे कहते हैं, एक jade skin goo bronze skin goo से कई ज्यादा बेहतर होता है। ये कम प्राइमल एसेंस को यूज करता है, साथ ही ये बेहतर डिफेंस भी देता है। तुम इसके बारे में क्या सोच रहे हो? क्या तुम इसे लेना चाहते हो? फेंगजोंग कहता है, बेशक। क्लैन हेड कहते हैं, मैं इसे तुम्हें दे सकता हूँ, लेकिन क्लैन हेड होने की वजह से मैं किसी के साथ भेदभाव नहीं कर सकता और बिना किसी वजह के मैं इसे तुम्हें नहीं दे सकता, इसीलिए मेरी एक शर्त है। ये सुनकर फेंगजोंग एक्साइटेड हो जाता है और कहता है, क्या शर्त है? क्लैन हेड कहते हैं, मैं चाहता हूँ कि तुम फर्स्ट रैंक पर सबसे पहले ब्रेक थ्रू करो, तुम कल्टीवेशन के मामले में फर्स्ट प्लेस हासिल करो और ये जेड स्किन को तुम्हारा एडवांस रिवॉर्ड है। फेंगजोंग सेकंड रैंक का नाम सुन के घबरा जाता है। क्लैन हेड कहते हैं, क्या हुआ, क्या तुम डर गए? अगर ऐसा है तो मेरे पास इसे किसी और को देने के अलावा कोई रास्ता नहीं है। फेंगयुआन एक बार फिर से फर्स्ट प्लेस पर आ सकता है। फिर से फेंगयुआन का नाम सुन के वो गुस्से में आ जाता है और कहता है, मुझे ये एक्सेप्ट है, मैं जीतूंगा, मैं इस बार सबको क्रश कर दूंगा और रैंक टू में ब्रेक थ्रू करने वाला फर्स्ट पर्सन बनूंगा। फेंगजोंग को ऐसे देखकर क्लैन हेड मुस्कुराते हैं क्योंकि वो फेंगयुआन का नाम यूज करके फेंगजोंग को आगे बढ़ाना चाहते हैं और यही इनका प्लान था। फिर हमें फेंगयुआन का सीन दिखाया जाता है जो फ्लावर वाइन मॉन्क की इनहेरिटेंस वाली जगह पर होता है, लेकिन उसके रास्ते में एक बड़ी सी चट्टान होती है जिसे देखकर फेंगयुआन कहता है, ये बड़ी सी चट्टान मेरे रास्ते को ब्लॉक कर रही है, ये राउंड और स्मूथ है, इसे किसी ह्यूमन ने बनाया है, यहाँ पर पक्का मुझसे कुछ छूट रहा है, लेकिन क्या इस ऑब्स्टिकल को फ्लावर वाइन मॉन्क ने बनाया है, लेकिन किस लिए? तभी उसे वहाँ पर कुछ नमी दिखाई देती है। फेंगयुआन कहता है, लगता है यहाँ पर कुछ बंद है, जिसे फेंगयुआन वहाँ पर खोदने लगता है और उसे वहाँ पर एक लोटस मिलता है, जिसे देखकर फेंगयुआन कहता है, तो ये ट्रेजरली फ्लावर गु है, लगता है ये अंदर से सील है, इसके की ने इसे सैंड बैग बना दिया है। तभी उसकी सारी पत्तियां खुल जाती हैं और उसके अंदर की सारी सैंड नीचे गिर जाती है और वो गु एक अलग शेप ले लेता है। इसे देखकर फेंगयुआन हैरान हो जाता है और कहता है, ये तो व्हाइट बोर गु है। साथ ही फेंगयुआन को अब सारी चीजें समझ आ जाती हैं। फेंगयुआन कहता है, अब मुझे सब कुछ समझ आ गया है, व्हाइट बोर गु स्ट्रेंथ को इनहेंस करता है। ऐसा लगता है कि फ्लावर माइंड मॉन्क चाहता है कि पहले मैं इसे रिफाइन करूं और फिर इस चट्टान को पुश करूं। जब मेरे पास उतनी स्ट्रेंथ आ जाएगी जितने मुझे जरूरत है तो मैं सेकंड टेस्ट के लिए जा सकता हूं, लेकिन इसका खाना पॉर्क है और पॉर्क मीट बहुत महंगा है। इसके अलावा अगर मैं इतना सारा पॉर्क मीट खरीदता हूँ तो लोगों का अटेंशन मेरी तरफ आ जाएगा, तो इसका मतलब एक ही रास्ता है, मुझे खुद हंटिंग करनी होगी। और इसी के साथ फेंगयुआन निकल पड़ता है जंगलों की तरफ हंटिंग करने के लिए। और फेंगयुआन को वहाँ पर माउंटेन बॉल के पैरों के निशान दिखाई देते हैं, जिन्हें देखकर फेंगयुआन कहता है अगर मैं इनका पीछा करता हूँ तो मैं उन्हें पालूंगा। फिर फेंगयुआन उन पैरों का पीछा करता है और उसे सामने कुछ दिखाई देता है, जिसे देखकर वो हैरान हो जाता है। और इसी सस्पेंस के साथ ये वीडियो यहीं पर खत्म हो जाती है और अगला चैप्टर बहुत ही क्रूअल है, तो इंतजार करना, शायद वीडियो लेट हो जाए इसलिए थोड़ा सा इंतजार कर लेना।